Yes, we are live now. Hello friends, this is Himanshi and welcome to Let's Learn. सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, what are you feel connected with. Start करेंगे आज का सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको लगता है maths pedagogy कैसे पढ़ें या फिर maths pedagogy या मैथ्स में नंबर आएंगे कि नहीं आएंगे, ये छोड़ के चले जाएं। तो मजे की बात यह है कि जिनका मैथ्स कमजोर भी है उनके लिए भी पंद्रह नंबर की Pedagogy आती है और उसमें टॉपिक्स फिक्स्ड हैं, वही चार छह टॉपिक्स हैं, वही घूम फिर के आते हैं। तो ये थर्टी क्वेश्चंस का सेट होगा और इस इन थर्टी क्वेश्चंस में से पहले तो हम इनको समझेंगे, जस्ट आंसर तक नहीं पहुंचेंगे, प्रॉपर एनालिसिस करेंगे। और दूसरी बात ये, इन थर्टी क्वेश्चंस में से पंद्रह क्वेश्चंस, दस से ऊपर ही ऊपर क्वेश्चन आपको इसी तरह के देखने को पेपर में मिल जाएंगे। अब इसमें ये नहीं है कि मैंने कोई जादुई शक्ति मेरे अंदर आ गई है, बट ये मैं आउट ऑफ एक्सपीरियंस कह रही हूँ या एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैं ये बात कह पा रही हूँ, क्योंकि टॉपिक्स लिमिटेड हैं, सिलेबस पे ही स्टिक करता है सीटेट, सिलेबस से बाहर चीजें नहीं आती। तो ये फर्स्ट सेशन है maths pedagogy का, मैराथन सेशंस भी होंगे, बट एक भी सेशन को हल्के में नहीं लेना है, है ना। तो कुछ टॉपिक्स हैं, क्योंकि एक एक ऑप्शन अगर आप पढ़ लेंगे उन्हीं ऑप्शंस को घुमा के आपको दूसरे सेट में मिल जाएगा, बाकी पेपर्स में मिल जाएगा। अगर आप प्रीवियस ईयर एनालाइज कर रहे होंगे आपको पता लग गया होगा अब तक कि कितने टॉपिक्स रिपीट होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि पंद्रह में से एटलीस्ट दस नंबर, और जो तीस क्वेश्चन कर रहे हैं इसमें से दस से पंद्रह पंद्रह तक भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। आपके सेट में पंद्रह में से दस भी कह सकते हैं हम। चलिए स्टार्ट करते हैं इसके जैसे, इसके आसपास, या अगर आप इन टॉपिक्स को, इन ऑप्शंस को भी समझ लेते हैं, एक एक ऑप्शन को ढंग से एकदम एनालाइज करेंगे प्रॉपर। जैसे जैसे आप आते जाएं लाइक शेयर कर लीजिए और सेशन आपको पसंद ही आएगा। नहीं आए तो कोई बात नहीं है, फिर से पसंद आएगा दोबारा देखोगे तो। और सब्सक्राइब वो लोग कर लेंगे जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है और आगे किसी भी टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, Pedagogy पढ़ने के इच्छुक हैं। इसके अलावा मैं नोट्स, जो फ्री नोट्स हैं इंग्लिश Pedagogy के, वो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। हिंदी Pedagogy में एक या डेढ़ मिस्टेक थी कोई, मतलब एक क्वेश्चन का आंसर टाइप गलत हो गया था और एक शब्द गलत टाइप हो गया था, वो ठीक करके वो भी दोबारा आपके साथ शेयर कर दी है। ईवीएस Pedagogy और ईवीएस कंप्लीट एनसीईआरटी, उसके नोट्स आपको होपफुली परसों मिल जाएंगे। इंग्लिश और हिंदी, हिंदी वाले तो परसों मिल ही जाएंगे, इंग्लिश वाले आपके पास पहले से हैं, बट वो भी अपडेटेड फॉर्म में मिल जाएंगे। और फिर maths pedagogy के नोट्स, तो लगभग हर सब्जेक्ट के नोट्स आपको मिल जाएंगे। ये सारे नोट्स फ्री हैं। Telegram चैनल आपको पता ही है जहां से डाउनलोड करने हैं, let's learn squad. Start करते हैं, होपफुली आप एकदम तैयार होंगे और दिल थाम के बैठिएगा क्योंकि आज का सेशन इंपॉर्टेंट होने वाला है। डरना नहीं है, छोड़ देना है कि मैथ्स है, जस्ट समझो ये Pedagogy है, बस मैथ्स के कॉन्टेक्स्ट में Pedagogy है। फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा एक बार, which of the following is the correct order according to Polya's problem solving model. Polya, George Polya से क्वेश्चन आता है, कई बार आया है। तो निम्नलिखित में से कौन सा पोलिया के समस्या समाधान मॉडल के अनुसार सही क्रम है?
अब ये एकदम ऐसा क्वेश्चन है कि आपको या तो पता है या फिर आप थोड़ा सा दिमाग लगा के पहुंच सकते हैं। ऐसे तो सारे ही सवाल हैं कि आप कोशिश करें अगर तो आप पहुंच जाएंगे आंसर तक, एलिमिनेट करके। भाई एक क्वेश्चन होता है, चार डिस्ट्रैक्टर्स हैं, तीन डिस्ट्रैक्टर्स हैं, एक तो आंसर ही है आपका, तो उस आंसर तक आप पहुंच पाएंगे। ठीक है, बिल्कुल एनर्जी से पढ़ने की कोशिश करनी है, बिना ये सोचे कि कुछ आता है नहीं आता, आज से पहले पढ़ा है नहीं पढ़ा, maths pedagogy. चलिए 54% लोग ए कह रहे हैं, समझते हैं ऑर्डर क्या है। ऑर्डर है जॉर्ज पोलिया के प्रॉब्लम सॉल्विंग मॉडल का क्या, तो एक तो ये याद रखना है 4 स्टेप का इन्होंने प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड दिया है, यानी समस्या को समाधान करने के गणित में 4 स्टेप दिए हैं। वो क्या हो सकते हैं, कॉमन सेंस भी लगाएंगे साथ साथ। अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम यानी समस्या आप पहचान पाए, आइडेंटिफिकेशन जो जनरल बाकी स्टेप्स में भी हम देखते हैं, यानी समझ पाए आप प्रॉब्लम को, बात तो ठीक लग रही है। फिर आता है डिवाइस अ प्लान, यानी अब आपके पास एक योजना हो, यानी पहले क्वेश्चन देखा समझ में तो आई है क्या, इसमें करना क्या है, उसके लिए आप फिर योजना बनाते हैं। लुक बैक करेंगे, वापस से देखेंगे और फिर कैरी आउट करेंगे प्लान को। अब लुक बैक तो एक तरह से रिफ्लेक्शन या रीवैल्यूएशन हो गया, उसके बाद प्लान कैरी आउट करेंगे। प्लान तो यहीं कैरी आउट होना चाहिए था, जब आपने बनाया था उसके बाद प्लान कैरी आउट होना चाहिए था। तो कॉमन सेंस नहीं लगाई हमने, 64% लोग गलत उत्तर दे रहे हैं, ए कह रहे हैं। भाई अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम यहां भी है यहां भी है, चलो बाकी सबको तो हटा ही देते हैं कि पहले प्लान बनाएंगे, devise a plan, devise a plan, ये तो हो नहीं सकता क्योंकि पहले हम प्रॉब्लम को समझेंगे फिर प्लान बनाएंगे। तो ये दो ऑप्शन तो हमारे ऐसे ही हट गए कि पहले योजना क्यों तैयार करेंगे, पहले समझ, समस्या को समझेंगे। तो यहां पर समस्या को समझना सेकंड नंबर पे था, जो कि कॉमन सेंसिकल बात है कि भैया ये सेकंड पे नहीं होना चाहिए, ये फर्स्ट पे होना चाहिए, चाहे प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने की बात हो प्रॉब्लम सॉल्विंग में, चाहे वो जानने की या समझने की बात हो। तो ये दो, दो ऑप्शन अपने आप एलिमिनेट हो जाते हैं अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा तब भी। ठीक है, अब बात आती है इन दोनों की। Understand the problem, understand the problem, समस्या को समझना, समस्या को समझना पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप है डिवाइज अ प्लान, यानी प्लान को डिवाइज करना, योजना को तैयार करना। बात तो सही है, यहां पे भी यही है सेकंड में। थर्ड है कैरी आउट, इसमें है थर्ड लुक बैक, और यहां लिखा हुआ है कैरी आउट द प्लान, फिर लुक बैक। तो या क्या ये कॉमन सेंस नहीं है थोड़ा सा भी कि अगर हम इसको ध्यान से पढ़ लेते तो ये किसी को भी दुनिया में सबको पता होगा कि भैया कैरी आउट द प्लान जो है वो पहले आएगा, लुक बैक बाद में आएगा। पहले आप प्लान को करके तो देखेंगे, जो आपने प्लान बनाया है समस्या के समाधान के लिए उसको इंप्लीमेंट करके देखेंगे, उसके बाद लुक बैक करते हैं कि क्या ये सही हुआ या नहीं हुआ, फिर आप रिफ्लेक्शन डालते हैं उस समस्या पे या रीइवैल्यूएट करते हैं। तो बी ऑप्शन मच बेटर है क्योंकि समस्या को समझना यहां भी सही था, डिवाइज अ प्लान यहां भी सही था। आप एक योजना बनाएंगे, फिर उस प्लान को कैरी आउट करेंगे, यानी योजना को कार्यान्वित करेंगे, उसके बाद आप लुक बैक करेंगे। क्या करेंगे? लुक बैक करेंगे, यानी पुनः जांचना। ये हिंदी में यहाँ पे पुनः जांचना, हमारे टाइपिस्ट जी आजकल ज्यादा व्यस्त हैं वो नोट्स वगैरह के चक्कर में, तो मुझे लग रहा है नींद में टाइप कर रहे हैं, मैं उनको बोलूंगी ये क्योंकि कुछ मिस्टेक्स लगातार हो रही हैं। ठीक, या हो सकता है पेपर में भी ऐसा हो क्योंकि कई बार गलती पेपर में ही होती है, और इस बार इन्होंने बहुत टाइपिंग मिस्टेक की है सीबीएसई वालों ने। ठीक है जी, तो B option is the right answer कि पुनः जांचना। अब आप क्या करेंगे, लुक बैक करेंगे कि ये जो किया था वो सही था या नहीं था, है ना।
चार साल बाद लुक बैक नहीं करना है कि वो रिलेशनशिप फेल हो गया आप लुक बैक कर रहे हैं, ठीक है ना। थोड़ा तभी लुक बैक कर लेना है जब आपने डिवाइस किया था एक प्लान, उसके बाद कैरी आउट किया और थोड़े दिन में समझ आ गया कि भैया लुक बैक कर लो, ठीक, तो पुनः जांच कर लेंगे। तो B option is the right answer. आगे बढ़ेंगे, ये सब मजाक की बातें हैं, इनको काल्पनिक समझें। ये है जॉर्ज पॉलिया का प्रॉब्लम सॉल्विंग मॉडल, है ना। जॉर्ज पॉलिया का प्रॉब्लम सॉल्विंग मेडल, मेडल नहीं है मॉडल है, ठीक। तो George Polya four step problem solving यानी समस्या समाधान का चार स्टेप का एक प्लान देते हैं, पोलियास प्रॉब्लम सॉल्विंग मॉडल देते हैं एक, हिंदी वालों के लिए भी यही है। इसका शॉर्ट फॉर्म अगर आप बनाना चाहें तो यूडीपीएल बना सकते हैं, जिसको हम निमोनिक कहते हैं, याद रखने की एक टेक्निक है, पीएल, ठीक। यूडीपीएल बोले तो अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम, सबसे पहले समस्या को समझना है, पहचानना, आइडेंटिफाई करना। सेकेंड स्टेप है हमारा मेक अ प्लान। आपके पास एक प्लान तो हो, आपने आइडेंटिफाई कर लिया, आप समस्या को सॉल्व करने के लिए एक प्लान होगा, है ना। वो देखा होगा आपने सीआईडी, पहले समस्या को समझने की कोशिश करते हैं जाके सीन में, है ना, फिर क्या करेंगे, एक प्लान होगा कि यार क्या करने हैं, क्या करना क्या है, फिर उस प्लान को कैरी आउट करोगे आप, ठीक। अब ये प्लान आपने कैरी आउट कर लिया, जैसे आप पेपर भी अगर आपके सामने एक समस्या की तरह है, तो कोई क्वेश्चन है मैथ्स का या पेपर ही है मान लीजिए, तो आपको पहले उस प्रॉब्लम को समझना है कि इसका क्या स्ट्रक्चर है, कैसे चीजें वर्क करेंगी, ये सब समझ के फिर आप एक प्लान तैयार करते हैं कि यार तीस दिन में ये ये पढ़ना है, नोट्स पढ़ लेने हैं let's learn से और प्रीवियस ईयर अच्छे से कर लेने हैं, आपने एक प्लान बनाया। अब इस प्लान को बनाने के बाद आप एक कैरी आउट करते हैं। कैरी आउट का मतलब क्या है, इंप्लीमेंट करते हैं, उस पर काम करेंगे, अप्लाई नहीं करेंगे तो जीरो हो गया प्लान। तो अब आप कैरी आउट द प्लान, आप इस प्लान को कैरी आउट करते हैं। फिर आता है फोर्थ ऑप्शन, जब आपने प्लान कैरी आउट किया तो आप क्या कर रहे हैं, मॉक टेस्ट देके देख रहे हैं और फिर लुक बैक कर रहे हैं कि क्या मेरे लिए स्ट्रेटजी काम की, जैसे मैंने पढ़ाई की काम की या नहीं की, कितने मार्क्स आ रहे हैं, क्या आसपास भी हूं या नहीं। ऐसा तो नहीं है कि मेरे नंबर आ रहे हैं पचास तो फिर तो फिर से इस चीज को दोबारा करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है ना। ऐसा नहीं पेपर देने के बाद लुक बैक नहीं करेंगे, तो उस केस में भी हो सकता है कई बार ऐसी स्थिति भी आती है। तो अगर हम बात करें यूडीपीएल क्या है, understand the plan, U for understand the plan, D for devise a plan. ये मेक अ प्लान की जगह डिवाइस लिख देगा तो घबराना नहीं है, है ना, आपने घबराना नहीं है। फिर आता है P for plan, carry out the plan को हमने सी सिर्फ प्लान लिख लिया, पी फॉर, पी फॉर प्लान, क्योंकि डिवाइस अ प्लान को डी लिख लिया था। Look back at the solution यानी आपको अब रिफ्लेक्ट करना है, ठीक। क्लियर है ये बात? एक नंबर फ्री का नंबर है, यूडीपीएल से सिंपल याद रखना है, understand the problem, devise a plan, carry out the plan and look back. Clear है? अब इससे ज्यादा आसानी से और क्या लोगे, बच्चे की जान लोगे, हैं? रिवाइज करो उसको मल्टीपल टाइम्स, ठीक। कितना याद करें, याद करते करते उम्र निकल रही है। सोनी समझने की कोशिश करो, याद अपने आप हो जाएगा, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं।
कितने का तो कोई आंसर नहीं है ना। अब पिछले छह साल से मैं भी आपके सामने खड़ी हूँ और डिस्कशन चल रहा है, और अब तो ऐसे कुछ है भी नहीं कि मतलब कुछ ऐसा बाकी हो कि जिसके लिए कोई मजबूरी है, कुछ भी नहीं है। खुशी तो कुछ तो करोगे ना जीवन में, तो पढ़ लो यार। देखो, which one of the following is not true, question number two है, निम्नलिखित में से कौन सा गणित की अवधारणाओं की प्रकृति के बारे में सत्य नहीं है, यानी not true about the nature of concepts in mathematics, यानी गणित के कॉन्सेप्ट्स के बारे में कौन सी एक बात ठीक नहीं है कि गणित के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनकी प्रकृति कैसी है, नेचर ऑफ कॉन्सेप्ट्स कैसा है, इसके बारे में कौन सी एक बात सही नहीं है। ये नोट्स में मिलेगा आपको, नोट्स पे काम चल रहा है, ठीक है जी, बहुत ही बढ़िया। आपने बोला था कि टाइपिंग मिस्टेक बहुत होती है सीटेट के पेपर में, इसलिए क्वेश्चन का हिंदी इंग्लिश दोनों चेक कर लेना। मैम हर क्वेश्चन को हिंदी इंग्लिश में करके देखेंगे तो काफी वक्त, हर क्वेश्चन को क्यों करना है कंचन, है यही तो दिक्कत है हमारी, हम थोड़ा सा अपनी प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस, स्ट्रीट स्मार्टनेस नहीं लगाते सामने वाले की बात में, कॉन्टेक्स्ट में समझना होता है चीजों को। अगर आपको हल्की सी भी कंफ्यूजन लग रही है तो उस केस में आप चेक कर लोगे, हर क्वेश्चन चेक करोगे फिर चेक ही करते रह जाओगे, आपको वहां पे चेक करने के नंबर तो मिलेंगे नहीं, है ना। ऑफकोर्स हर हर क्वेश्चन को चेक नहीं करना, और उसमें भी अगर आप इंग्लिश मीडियम वाले हो तो आपको ज्यादातर क्वेश्चन हिंदी में देखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इंग्लिश को ही फाइनल माना जाता है, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं है। बी कह रहे हैं थर्टी एट परसेंट लोग, यानी बी जो है वो गलत बात है, यही गड़बड़ हो गई। ये बेसिक कुछ कुछ कॉन्सेप्ट हैं, नोट्स में सब लिख दिए जाएंगे। अगर हम बात करें नेचर ऑफ मैथमेटिक्स की, ये अपने आप में एक टॉपिक है। अगर आपने अपने टीचिंग ट्रेनिंग में बीएड में, डीएलएड में, बीटीसी में पढ़ा हो या फिर पेडागॉजी की किसी किताब में पढ़ा हो, abstraction in nature, mathematics abstract होता है अपने नेचर में, अमूर्त होता है, जिसको हम मूर्त संप्रत्यों को बना करके या टीचिंग लर्निंग मटेरियल ऐसा यूज करते हैं जो मूर्त हो, कॉन्क्रीट हो, कि भाई एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, मान लीजिए कोई, मान लीजिए कि एक एंगल है, है ना, अब उसके लिए कॉन्क्रीट चीजों का प्रयोग किया जाता है, या तो चार्ट वार्ट बनाया जाएगा, डायग्राम बनाया जाएगा, या कुछ एक ऐसी सामग्री प्रयोग की जाएगी जो कॉन्क्रीट हो, क्योंकि ये अवधारणाएं अमूर्त हैं, एब्स्ट्रैक्ट हैं, इनको आप हाथ में लेके नहीं घूम सकते, दिमाग में होती हैं। हायरार्किकल इन नेचर बिल्कुल फैक्चुअल बात है कि ये भी गणित की अवधारणाओं का एक क्या है, कॉन्सेप्ट है या नेचर है कि ये हायरार्किकल होती हैं, श्रेणीबद्ध होती हैं, जिसको एनसीएफ कहता है taller tall shape of mathematics, के एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं, एक दूसरे से जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हैं कॉम्प्लेक्स होती जाती हैं, और जो पीछे वाली चीज है, पीछे वाली जो चीज है वो इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड होगी। जैसे आप सिक्स्थ क्लास में जो चैप्टर मान लीजिए सेम चैप्टर पढ़ रहे हैं, ज्योमेट्री है जो भी चैप्टर है, और उस केस में आप या अलजेब्रा पढ़ रहे हैं, अगर आप बेसिक इक्वेशन आप जान रहे हैं, तो उसमें वो कॉम्प्लेक्सिटी का लेवल नेक्स्ट क्लास में और बढ़ जाएगा। तो हायरार्की का मतलब होता है सिंपल टू कॉम्प्लेक्स जाना, जो कि सही बात है। लॉजिकल इन नेचर बिल्कुल तर्क संगत एक विषय है, लॉजिकल नेचर का विषय है बिल्कुल, चाहे वो रीजनिंग हो, मैथ्स हो, साइंस हो। कॉन्क्रीट इन नेचर, ये बात गलत है। मैथमेटिक्स का जो नेचर है वो अपने आप में कॉन्क्रीट नहीं है, आपको मूर्त सामग्री के थ्रू टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स का सहारा लेकर के इसको मूर्त संप्रत्यों के रूप में समझाना पड़ता है, जो कि एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स होते हैं। तो ये अपने आप में कॉन्क्रीट नहीं है, ये अपने आप में एब्स्ट्रैक्ट है, इसका जो नेचर है कॉन्क्रीट हम बनाते हैं।
ठीक है जी। शिवानी कह रही मुझे लगता है मैम मेरे अगर सीडीपी नहीं होते तो मेरी सीडीपी का क्या होता अगर आप नहीं होते। अच्छा एक क्वेश्चन है, सजेस्टोपीडिया का क्या मतलब होता है पेडागॉजी में? डी सजेस्ट कुछ तो गड़बड़ है। एक बार शिवानी ये मैं समझ नहीं पा रही हूँ कि आप एग्जैक्टली क्या पूछ रहे हो, या तो कमेंट में पूछ लेना या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक बार देख लेंगे कि आप एग्जैक्टली क्या पूछ रहे हैं। ठीक है शिवानी, चलिए आइएगा, क्योंकि सीटेट में तो आई थिंक मैंने नहीं देखा इस तरह का कुछ, या हो सकता है कि समझने में दिक्कत हो अभी। देखिएगा तो आंसर क्या हुआ, डी। अभी भी 35% लोग बी पे अटके हुए हैं, क्या करें हम आपका, है? तो सिंपल बात है, कौन सी बात सही नहीं है, कॉन्क्रीट नहीं है नेचर में। ये तीन चीजें आपने मैथमेटिक्स के नेचर के बारे में सीख ली, अगर ऐसे पढ़ेंगे तो काम बन जाएगा। भाई आपने यहाँ एक चीज सीखी कि क्या नेचर में नहीं है, बाकी की तीन चीजें सीखी कि सीखी कि ये नेचर में है कि गणित की प्रकृति अमूर्त है, श्रेणीबद्ध होती है चीजें, एक दूसरे से स्पाइरल में होती है, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स जाती है, तर्क संगत होता है। ये तीन बातें आपने सीखी और एक बात आपको पता लगी। तो ऐसे पढ़ेंगे तो अगली बार अगर ऑप्शन में नॉट हटा के किसी इन तीनों में से किसी एक ऑप्शन को देगा जो सही होगा। इजी है, इजी पीजी लेमन स्क्वीजी। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, हंसना नहीं है बैठ के। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री जवाब दीजिएगा। बहुत ही बढ़िया। I am Rajat from Soron. Ma'am आप एक मीटअप सेशन रख लीजिए हमारे यहाँ कासगंज में। रखेंगे रजत, अभी देश भर घूमने का समय आएगा, अभी थोड़ा सा मैं व्यस्त हूँ, तब जहाँ जहाँ जाया करेंगे वहाँ वहाँ आपसे मिल लिया करेंगे। ठीक है जी। अभी तो दिल्ली में ऑफलाइन क्लास रखेंगे, चुपचाप से पढ़ने आ जाओ, है ना। देखो एक बार क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहे हैं 43% लोग ए ऑप्शन समझते हैं। After teaching place value of numbers, डरना नहीं है आपने, घबराना नहीं है, इसको मैथ्स नहीं समझना है, ये बस आपकी पेडागॉजी है, ये मान के चलो, ठीक है। After teaching place value of numbers, यानी अगर हम संख्याओं का स्थानीय मान देखें, एक फेस वैल्यू होती है और एक प्लेस वैल्यू होती है, है ना। अब इतना तो हमें बेसिक पता ही होना चाहिए, नहीं भी पता है तो चलो बताएंगे कि कैसे कर सकते हो। मान लीजिए ये टू और थ्री लिखे हुए हैं, फेस वैल्यू आपको पता है थ्री की थ्री ही होगी, है ना। प्लेस वैल्यू की बात करेंगे तो आप वंस, टेंस और हंड्रेड्स में काउंट करने लगते हैं। तो जब आप प्लेस वैल्यू सीख रहे हैं, जिसको इकाई दहाई सैकड़ा कहते हैं, वो प्लेस वैल्यू हो गया। टेक टू डिजिट्स, दो डिजिट्स आपको लेनी है, और वो डिजिट्स कौन सी हैं, दो नंबर लेने हैं थ्री एंड फाइव से three and five. Make four digit numbers using both the digits equal number of times, यानी आपको चार डिजिट का नंबर बनाना है दो संख्याओं से जो है थ्री एंड फाइव, ठीक है जी, थ्री एंड फाइव, इनसे चार डिजिट का नंबर बनाना है जिसमें इक्वली दोनों संख्याएं यूज हुई हो, यानी तीन और पांच इक्वली यूज हुए हो। देखिएगा, इज योर आंसर यूनिक, क्या तुम्हारा आंसर यूनिक है, बच्चों को कहा गया। अब कहानी यहां अटकी हुई है, अगर आपको ऊपर की कहानी नहीं समझ में आई तो ये पढ़िए, which of the following statements is correct for the above context, जिस संदर्भ में ये बात हो रही है कौन सा एक स्टेटमेंट सही है। पहला ऑप्शन है वो।
देखिएगा, अगर हम बात कर रहे हैं तो फर्स्ट ऑप्शन है it is an open ended question and gives opportunities to students to analyse and critique each others responses. यानी यह एक खुले सिरे वाला प्रश्न है, मुक्त उत्तर वाला प्रश्न है और छात्रों को आपस में एक दूसरे के उत्तरों का विश्लेषण और आलोचना करने का अवसर प्रदान करता है। बात तो सही है। बी ऑप्शन है it is an example of close ended. देखो ये क्लोज एंडेड नहीं हो सकता। क्लोज एंडेड में क्या होता है, येस और नो, एक सही आंसर होता है क्लोज एंडेड में। जैसे एमसीक्यूज क्या है, क्लोज एंडेड है, चार में से एक ही उत्तर सही होगा जो आपको एक नंबर दिलवा दे, ठीक है। तो क्लोज एंडेड में भाई दो और दो कितने होते हैं, चार होते हैं, ये क्लोज एंडेड है। टू इंटू टू कितना होगा, फोर होगा। टू थ्री जा कितना होगा, सिक्स होगा। ये क्लोज एंडेड है, इसमें आप कुछ कर नहीं सकते, वो होगा ही, ठीक। तो ये क्लोज एंडेड में एक सही उत्तर होगा, जैसे fill in the blank, MCQs या फिर मैच द फॉलोइंग, ये सब क्लोज एंडेड है, ठीक। फिर आता है C option, multiple responses to a question should be discouraged. यानी यदि आप एक गणित में अनेक उत्तर देने वाले प्रश्नों को हतोत्साहित करेंगे, जबकि हमें मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स को बढ़ावा देना है, रट्टे थोड़ी लगवाने हैं एक उत्तर के, तो ये तो बात गलत हो गई दोनों ही। It is an example of contextual question. कौन से संदर्भ की बात हो रही है सरकार, कौन सा संदर्भ है यहाँ, कोई ऐसा स्थिति दी है, कोई रियल लाइफ सिचुएशन दी है, कॉन्टेक्स्ट की तो कोई बात नहीं है, ठीक। तो एक ही उत्तर यहाँ सही लग रहा है, उसको भी समझेंगे। It is an open ended question and gives opportunities to students to analyse and critique each others responses. यह एक मुक्त उत्तर वाला प्रश्न है और छात्रों को आपस में एक दूसरे के उत्तरों का विश्लेषण और आलोचना करने का अवसर प्रदान करता है। क्यों, सिंपली देख लेते हैं एक बार। अगर हम बात करें टू और थ्री दिया, कितना नंबर है, थ्री और फाइव। थ्री और फाइव से फोर डिजिट नंबर हमको बनाना है, फोर डिजिट नंबर आपको बनाना है थ्री और फाइव का प्रयोग करके, ठीक है जी। अब थ्री और फाइव का प्रयोग करें इक्वल नंबर ऑफ टाइम्स, दोनों बराबर के यूज होने चाहिए। एक तो आ गया थ्री फाइव थ्री फाइव, है ना, और क्या आ सकता है five five three five, five five three three. इसी तरह से इनको, और ये ओपन एंडेड हो गया, कोई इसका एक आंसर नहीं है, अलग अलग बच्चे अलग अलग इसकी प्रोबेबिलिटी बनाएंगे और फिर कहेंगे तेरा गलत है या तूने ऐसे नहीं, इसको तो ऐसे भी कर सकते थे, तो क्रिटिक भी कर पाएंगे एक दूसरे को। तो ये क्या हुआ, इसकी बहुत सारी प्रोबेबिलिटी हो जाएंगी, कैसे भी खेलते रहो उसके साथ। तो ये क्या हुआ, ये ओपन एंडेड हुआ, इसका कोई एक सही उत्तर नहीं है, बच्चों को इस पर चर्चा करने का मौका मिलेगा। A option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर, लेंदी हो सकता है क्वेश्चन, घबराना अगेन नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर पढ़िएगा और बताइएगा एक बार। हम्म, पूछिए मैडम। <clears throat> फोन नहीं दे सकते आपको, चार्ज हो रहा है। <clears throat> ओ गॉड, लो जाओ, क्या याद रखोगी, बहुत बड़ा दिल है। लो देखिएगा, फटाफट से बताओ और जवाब दो, पढ़ो एक बार।
आ, कह रही हैं शिवानी कि डिसजेस्टोपीडिया मेथड क्या होता है इंग्लिश पेडागॉजी में, पीवाईक्यू के एक क्वेश्चन में ये वर्ड मिला है। Thank you Shivani. अगर ये एग्जैक्ट वर्ड यही है तो मुझे भी देखना पड़ेगा, क्योंकि ये मुझे भी नहीं पता, मैं भी पहली बार देख रही हूँ कि डिसजेस्टोपीडिया क्या है। अगर ऑप्शंस होते तो शायद मैं कुछ अपने दिमाग का इस्तेमाल प्रीवियस नॉलेज का कर पाती, तो ये मुझे भी नहीं पता। और इंग्लिश पेडागॉजी वैसे भी मतलब जितनी हम सीडीपी डील करते हैं, जितनी एक्सपर्टीज सीडीपी में है, शायद उतनी इंग्लिश पेडागॉजी में ना हो, बट ये फिर भी संभव है ये सब कुछ पता हो किसी को भी, ये पॉसिबल नहीं है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, इस पर चर्चा कर लेंगे। ये वर्ड निशा कहीं नोट कर लेना और देख लेंगे एक बार, है ना। और बताओ इंग्लिश पेडागॉजी में इस बार ये आया कि होगा कुछ मतलब रिप्लेसमेंट जैसा कि वर्ड को आप रिप्लेस कर सकते हो, ऑप्शंस होंगे आपके पास, मतलब मैं इसको देख के इतना ही आइडिया लगा पा रही हूँ, बाकी चर्चा करेंगे अगली क्लास में। देखिएगा अभी maths pedagogy पे आ जाते हैं, इंग्लिश को छोड़ देते हैं। देखिए अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर कितना है ये, मिस सोनाली। मिस सोनाली क्या है, खुद भी सर्च कर लिया करो, थोड़ा कुछ मेहनत कर लिया करो। Miss Sonali a class one mathematics teacher gives the following activities to her learners, यानी कक्षा एक की गणित की अध्यापिका सुश्री सोनाली ने अपने अधिगमकर्ताओं को निम्नलिखित क्रियाकलाप दी, एक्टिविटीज दी। ये फोर एक्टिविटीज हैं, पढ़िएगा। पहला है sorting shells, stones, tokens of different size and colour, यानी भिन्न आकार और रंगों वाली सीपियां, कंकड़ पत्थर, टोकन, प्रतीकों को वर्गीकृत करना, इकट्ठा करना। मतलब मान लीजिए आपको एक स्क्वायर शेप का कुछ मिला है, एक सर्कल का बॉटल का कैप है, तो वो सब आपने इकट्ठे किए हुए हैं अलग अलग शेप और साइज में। बात तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या है, ये एक एक्टिविटी है जो एक टीचर ने दी है बच्चों को क्लास वन के लिए। छोटे बच्चे हैं, उनको कॉन्क्रीट मटेरियल से ही सिखाएंगे हम, ठीक बात है। अब हम बात कर रहे हैं बी ऑप्शन की, arranging different sticks in a bundle according to their lengths, यानी आप डिफरेंट स्टिक्स को, छड़ियों को, मान लीजिए जैसे ये पेन ही है अभी मेरे सामने, तो उसमें आप क्या कर रहे हैं, इनकी लेंथ या हाइट के हिसाब से इकट्ठा करा रहे हैं बच्चों को। ठीक बात है, कॉन्क्रीट मटेरियल से सिखा रहे हैं, ये भी एक एक्टिव रहेगा बच्चा, यहाँ सक्रिय रहेगा। वो बच्चा सक्रिय रहना यानी बच्चे का एक्टिव होना हर सब्जेक्ट की पेडागॉजी में बराबर से लागू होता है। फिर आता है C option, collecting sticks, feathers, leaves from their surroundings and tie them in groups, यानी बच्चे स्टिक्स जो भी आसपास छोटी मोटी लकड़ियां मिल रही हैं उनको, पंख मिल रहे हैं, लीव्स मिल रहे हैं, उनको कलेक्ट कर रहे हैं, जिससे कि उनको आइडिया लगेगा, नंबर सेंस डेवलप होगा, कहीं ना कहीं ऐसी बात हो रही होगी। फिर आता है D option, threading the beads to form a garland for counting, यानी मोतियों को धागे में पिरोकर गणना के लिए माला बनाना, कि वो मोती पिरो रहे हैं एक एक धागे में, ठीक है, गणना सीख पा रहे होंगे। These type of activities are, पहला ऑप्शन है done in primary classes for leisure, यानी मौज मस्ती के लिए की जाती हैं। मौज मस्ती तो इंक्लूडेड होती है, उद्देश्य मौज मस्ती नहीं होता है ना, मौज मस्ती बीच में होनी चाहिए क्लास के, ठीक है, तो ऐसा नहीं है।
Waste of time, waste of time क्यों होगा भाई, टाइम पास क्यों करेगा teacher? Should focus on solving problems given in the text book. तो सिर्फ किताब से पढ़ाए, तो ये मैं आपको हिंदी पेडागॉजी के नोट्स में भी कहा है, इंग्लिश पेडागॉजी के नोट्स में भी कहा है, text book one of the resources है, एकमात्र रिसोर्स नहीं है, ठीक। Only done in pre primary hence an irrelevant activity in class 1, यानी सिर्फ प्री प्राइमरी में होनी चाहिए, क्लास 1 में क्यों हो रही है? इसको तो नर्सरी में कराना था, एलकेजी में कराना था। ये भी वाहियात बात हो गई क्योंकि आप इसी प्राइमरी लेवल 1 पे ही नंबर कॉन्सेप्ट वगैरह उनको सिखा रहे होते हैं। अब आता है D option, useful for assessing children's readiness to introduce important concepts like numbers, counting in arithmetic. ये बात सुंदर लग रही है, फिर भी देखते हैं इसका क्या अनुवाद होगा हिंदी में। अंक गणित में महत्वपूर्ण अवधारणाएं जैसे संख्या, गणना का परिचय देने के लिए बच्चों की तत्परता के लिए आकलन में सहायक। आपको याद है थॉर्नडाइक, एडवर्ड ली थॉर्नडाइक, जिनके 3 प्राइमरी लॉज हैं। रेडीनेस फॉर लर्निंग, यानी बच्चे का तैयार होना बहुत जरूरी है। इसमें रेडीनेस कॉग्निटिव रेडीनेस भी होती है, जिसकी बात पियाजे करते हैं कि वो मैच्योर है उतना या नहीं, और दूसरी रेडीनेस है वो तैयार है, अपने माहौल उसे ऐसा मिला है कि वो सीखने के लिए तत्पर है। अगर आप मान लीजिए लाइव में बैठे हैं और सीखने के लिए तत्पर नहीं है तो आप कुछ भी कर लीजिए नहीं सिखा पाएंगे। मतलब वो कहा जाता है ना कि घोड़े को आप तालाब तक तो ले जा सकते हो बट पानी नहीं पिला सकते, ठीक है ना। तो उसके लिए उसको तैयार होना बहुत जरूरी है। तो ये जरूरी है कि हम बच्चों को सिखाने के लिए ऐसे कॉन्सेप्ट्स, नंबर काउंटिंग वगैरह को सिखाने के लिए क्या कर रहे हैं, ये एक्टिविटीज करा रहे हैं कि ये सब चीजें इकट्ठे करेंगे तो वो समझ पाएंगे कि गणना जैसी कोई एक कॉन्सेप्ट होता है, और फिर हम उनको इंट्रोड्यूस कर पाएंगे जब वो रेडी फील करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 5 देखिएगा, According to National Curriculum Framework 2005, which of the following processes are indicative of mathematization of child's thinking? एक क्वेश्चन निश्चित रूप से मैथमेटाइजेशन ऑफ चाइल्ड्स थिंकिंग पे हर बार हर सेट में लगभग आता ही है। मैथमेटाइजेशन क्या है? बच्चे के थॉट को आप मैथमेटाइज कर पाए, उसके सोच में मैथमेटिक्स आ पाए। समझ पा रहे हैं कि नहीं? इसका मतलब ये नहीं कि वो बस मैथ्स में ही बात करे, बट आसपास वो मैथ्स देख करके दिमाग में उसके मैथ्स चले, उसकी चिंतन प्रक्रिया में शामिल हो। तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा जो एनसीएफ 2005 डॉक्यूमेंट है आपका, उसके अनुसार कौन सी प्रक्रियाएं बच्चे के चिंतन के गणितीकरण की सूचक हैं? क्या बच्चा जो है वो मैथमेटिकली सोचने लगा है। पहला ऑप्शन है mathematical communication only through a formula, सिर्फ फॉर्मूला के थ्रू। देखो बच्चा एक्टिव है क्या फॉर्मूला में, ये तो रटने वाली भी बात हो गई। और दूसरा इसका मतलब ये कब से हो गया कि मैथमेटिक मैथमेटाइजेशन ऑफ थिंकिंग का मतलब है सिर्फ फॉर्मूला, तो ये तो रटना हो गया, रोट मेमोराइजेशन है, रटने से बचना है। सारे पेडागॉजी के फंडे हर सब्जेक्ट में पेडागॉजी में सेम लगते हैं, ठीक है। बी ऑप्शन पढ़िए, जवाब दीजिए, इससे भागना नहीं है मैथ से, सिर्फ ये 30 क्वेश्चन सॉल्व कर लो, अपने आप डर निकल जाएगा पेडागॉजी का, ठीक है। आस्था कुशवाहा कह रही है ma'am I need help, my family toxicity, I can't focus on study, I feel so helpless, my age is my age is 21, I want a government job but for that we need to study hard. Aastha tuition पढ़ाइए, लाइब्रेरी में जाके बैठिए, उनको समझाइए, नहीं समझ में आ रहा हो कहिए कि नहीं रहना, what ever it is, but अगर इतना चाहते हैं तो आप तरीके निकालिए, है ना। लाइब्रेरी बैठिए 6 घंटे 8 घंटे जाके, 2 घंटे ट्यूशन पढ़ाइए, अपना खर्चा निकालिए और करिए। जब इतनी आग है तो तरीके बहुत हैं, ठीक है जी। चलिए आइए, क्योंकि समस्याएं सबके साथ कुछ ना कुछ हैं, समस्याएं कोई नहीं पूछता, मैं बिल्कुल समझ सकती हूँ, बट समझने से होगा क्या, है ना। चलिए आते हैं। अगर हम बात करें सी ऑप्शन की तो 89% लोग कह रहे हैं सी ऑप्शन, समझते हैं। चलिए बी ऑप्शन है solving the problem using formal procedures and checking the answers for an answer key. अगर आप सिर्फ फॉर्मल मानक क्रियाएं जो हैं उन्हीं स्टेप्स को ही चेक करते रहेंगे तो इसमें थिंकिंग प्रोसेस की बात नहीं हो रही, बच्चा एक्टिव नहीं है यहाँ। Estimating the weights of different objects in surroundings and discussing the answers with peers and teachers, यानी आसपास की भिन्न भिन्न वस्तुओं के भार का अनुमान लगाना और उत्तरों पर सहपाठियों तथा शिक्षकों के साथ विचार विमर्श करना। यानी हम ये कह सकते हैं कि जो भी आसपास भिन्न वस्तुएं पड़ी हुई हैं, पड़ी हुई हैं या आसपास रखी हुई हैं, मान लीजिए ये बॉटल है, ये माउस है, कोई रिमोट है, तो अनुमान लगाना क्या इसका, अच्छा इसका कितना वेट हो सकता है। ठीक, इसमें क्या है भाई, चारों ऑप्शन में बच्चा सबसे ज्यादा एक्टिव है सी ऑप्शन में। अगर आपको गणित नहीं भी आता, आपको बच्चे को एक्टिव ढूंढना है तो ये उत्तर ज्यादातर चांसेस हैं, 99% चांस है कि यही सही होगा जिसमें बच्चा ज्यादा एक्टिव है। ठीक, doing an activity on addition following the strict prescribed instructions. देखो स्ट्रिक्ट लिखा हो, रिजिड लिखा हो, लेबल करना, सेग्रीगेट करना, ये सब नेगेटिव बातें हैं। फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए, स्ट्रिक्टनेस नहीं चाहिए। तो C option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 6। अब इसके लिए आपको एनसीएफ पढ़ा हो ये जरूरी नहीं था, बस आपको बच्चे के भले के बारे में पता हो। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए और जवाब दीजिएगा। बताइए लोटस क्या कह रहे हैं? अच्छा कहना लोटस पे गेम खेलो, लोटस आपको ब्लॉक कर देंगे हम, ये फालतू की एडगिरी नहीं चलेगी यहाँ पे, ठीक है ना। ऐसी हरकतें नहीं करनी है लोटस, ये गलत बातें होती हैं, पढ़ लेने दो इन्हें। वैसे ही गेम खेल खेल के लास्ट में याद आ रही है इनको कि पढ़ लें, हैं, दिल पे नहीं लेनी भाई कोई भी बात। देखो अब इस टाइम पे एक्सटर्नल इंटरनल सब तरह की मोटिवेशन देनी पड़ेगी आपको, तभी आप पढ़ पाओगे। अगर हम बात करें सिक्स्थ क्वेश्चन की तो NCF 2005, NCF 2005, the shape of mathematics education has become taller and more spindly rather than broad and rounded. This means what? यानी जो एनसीएफ है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 है, जो बताता है कि कैसे किस सब्जेक्ट के साथ डील करें, क्या तरीके हों जिससे हम करिकुलम बना पाएं। तो ये कह रहा है कि जो गणित शिक्षा का आकार है वो चौड़े और गोलीय होने के स्थान पर ज्यादा ऊंचा होता जा रहा है, तकुआकार होता जा रहा है, यानी टॉल होता जा रहा है। अब इसके बारे में आपका क्या विचार है? तो आपको एक तो ये चीज समझनी है कि has become taller and more spindly rather than broad and rounded, कि होना कैसा चाहिए था, ब्रॉड और राउंडेड होना चाहिए था, बट ये टॉल होता जा रहा है। तो अगर टॉलर शेप ऑफ मैथमेटिक्स आपने कभी भी पढ़ा है, जो कि पहले पेपर में ऑफलाइन में भी इतनी बार आ चुका है, ऑनलाइन में भी देख ही रहे हैं आपके आया हुआ है, तो इससे आप बच तो सकते नहीं है। तो टॉलर शेप ऑफ मैथमेटिक्स क्या होती है पहले ये समझना जरूरी है। टॉलर शेप ऑफ मैथमेटिक्स होती है, टॉल शेप ऑफ मैथमेटिक्स होती है। टॉल का मतलब होता है ऊंचा, मतलब जो ऐसे बना हुआ हो, मतलब एक कॉन्सेप्ट दूसरे से जुड़ा हुआ है। अगर आपको प्रीवियस कॉन्सेप्ट नहीं आता मैथ्स में तो आपको अगली क्लास समझ नहीं आएगी। यही है टॉल शेप ऑफ मैथमेटिक्स। तो इससे होता क्या है, कई बार बच्चा मान लो मिस कर दिया तो वो बेसिक कॉन्सेप्ट मिस कर जाता है। तो हम इसकी जगह फोकस राउंडेड कॉन्सेप्ट पे कर रहे हैं, तो राउंडेड से क्या होगा, या ब्रॉड अगर हो जाएगी शेप तो इससे बेसिक भी साथ में क्लियर होगा बच्चे का। मान लीजिए कहीं मिस भी हो गया कुछ तो वो बेसिक भी यहाँ इंक्लूड होता है। जबकि टॉल शेप में ऐसा नहीं होता। अगर आपको पिछली क्लास का नहीं आता या उससे पहले लेवल का नहीं आता तो आप भूल जाइए कि आपको समझ आने वाला है। तो टॉल शेप की बजाय क्या होनी चाहिए, ब्रॉड होनी चाहिए। टॉल समझ में आ गया ना, एक से दूसरे कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हो चीजें, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स हो, ठीक है। ये दो अप्रोचेज हैं अपने आप में। अगर हम बात करें यहाँ तो पहला ऑप्शन है there is no communication between primary school and high school teachers. मतलब ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि ये दोनों आपस में बातें नहीं कर रहे, कोई सेंस है इस बात की। बी ऑप्शन है topics have been introduced in hierarchical level of difficulty in mathematics curriculum, यानी गणित पाठ्यक्रम में विषयों का जो परिचय है वो कठिनाई के श्रेणीबद्ध स्तरों के अनुसार दिया गया है। चलो ठीक है, मान लिया, लेकिन सॉल्यूशन क्या है इसका, चलो देखते हैं। Over the years the mathematics curriculum has increased in volume by inclusion of many new topics. ये तो खराब बात हो गई, अब दुनिया से अलग टॉपिक्स आ गए क्या। फिर आता है डी ऑप्शन, इसको ए लिख दिया है। A curriculum acceleration has led to pruning of some basic topics to include new topics which are of significance in higher mathematics education. यानी पाठ्यचर्या के गतिमान होने के कारण ये जो एक्सेलरेशन है, जो हम और इसको कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा रहे हैं और बेहतर करने की बात कर रहे हैं, इसकी वजह से कुछ आधारभूत विषयों को काट छाट की गई है, जिससे जो बेसिक है उसका समावेशन कई बार नहीं हो पाता जो कि होना चाहिए। ये ज्यादा आपको समझदार आंसर नहीं लग रहा, बजाय कि आप बी के साथ जाएं कि कुछ नए टॉपिक आ गए हैं और हायरार्किकल लेवल ऑफ डिफिकल्टी है मैथमेटिक्स में, इसलिए ऐसा है। ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव या इंक्लूसिव, बाकी को भी अपने अंदर समा, समाहित करने वाला ऑप्शन नहीं लग रहा क्या ये? बिल्कुल लगेगा। तो become taller and more spindly rather than broad, इसका रीजन ये है कि जो करिकुलम एक्सेलरेशन है, जो हम इतनी तेजी से बढ़ावा दे रहे हैं या कॉम्प्लेक्सिटी को बढ़ा रहे हैं या डायनामिज्म है, चेंज हो रही है चीजें, उसकी वजह से जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो नए कॉन्सेप्ट्स के साथ सिग्निफिकेंस में प्रॉब्लम आ रही है, वो वो साथ में नहीं चल पा रहे हैं। तो इसलिए हम ये कह रहे हैं कि इसका रीजन जो है टॉलर शेप का वो ये है कि हमने एक्सेलरेट कर दिया चीजों को। तो D option is better than B option, बाकी के दोनों का तो कोई चांस ही नहीं था कि वो आंसर सही हो पाते। अब देखिए कॉन्सेप्ट मैप, हमने सीडीपी में भी पढ़ा है कॉन्सेप्ट मैप, अगर आप थोड़ा सा लॉजिक लगाएंगे जवाब दे देंगे, फटाफट से बताइएगा। एमडी आरजू, अच्छा इकतीस हजार लोग जुड़े हुए हैं और चौदह हजार लोगों ने लाइक किया। देखो ये बराबर का हमें L H S R H S equal चाहिए होता है, तभी हमें अच्छा लगता है। <clears throat> देखिए फटाफट से जवाब दीजिए। हाँ बहुत कुछ लोगों को इतनी हंसी आ रही है, पढ़ लो।
ये आप लोगों की चैट को पढ़ पढ़ के ना निशा को भी मजे आते रहते हैं, है ना, वो भी मुझे, मुझे भटका रही है उल्टा, मुझे बता रही है चैट में बातें क्या चल रही हैं, हैं? गॉसिप कर लेते हैं सब, यहाँ मिलकर पंचायत कर लेते हैं, छोड़ देते हैं पढ़ना। देखिए एक बार अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन की, तो ये कहता है कॉन्सेप्ट मैप्स। कॉन्सेप्ट मैप्स क्या होते हैं? जिसमें एक कॉन्सेप्ट को हायरार्किकल मैनर में या फिर फ्लो चार्ट के द्वारा एक दूसरे से जोड़ करके समझा गया हो। Concept maps are commonly used in mathematics teaching, यानी इनको अवधारणाओं का जो मैप है, मानचित्र है, उसका प्रयोग किया जाता है मैथमेटिक्स में। Which of the given statements are true about concept maps, यानी कॉन्सेप्ट मैप्स के बारे में कौन सा एक स्टेटमेंट सही है, बताइएगा एक बार फटाफट से, क्या लगता है आपको? <clears throat> डी ऑप्शन कह रहे हैं बहुत सारे लोग। ए ऑप्शन है it is a complex network depicting the relationship between all the sub concepts of the concept. बात सही है कि यह एक जटिल जाल तंत्र है जो कि एक अवधारणा की सभी उप अवधारणाओं के बीच संबंध को दर्शाता है। कॉन्सेप्ट मैप क्या है? मान लीजिए आपने पियाजे पढ़ा है ना, इसको आप मैथमेटिक्स में एडिशन से जोड़ सकते हैं कि अच्छा इसमें ये वाली प्रॉपर्टी यूज होती है, इस चैप्टर को आप ऐसे समझ सकते हैं। मान लेते हैं आपने पियाजे पढ़ा, ठीक, पियाजे में आपने चार फैक्टर्स होते हैं और चार होती हैं स्टेजेस, ठीक, फिर उसमें भी आपने समझा कि चार स्टेजेस कौन सी होती हैं एसपीसीएफ, फिर किसमें किसकी कौन सी प्रॉपर्टी है, ठीक, फिर यहाँ पे जो चार फैक्टर्स थे एम ई एस सी, इनको समझा, फिर यहाँ से इक्विलिब्रेशन से निकला क्या कि अडेप्टेशन और ऑर्गेनाइजेशन क्या है, फिर अडेप्टेशन में दो चीजें हैं, वो क्या है, एसिमिलेशन और इंक्लूजन है। बन गया आपका कॉन्सेप्ट मैप, जिसको आप माइंड मैप भी कह देते हैं। मतलब एग्जैक्ट तो नहीं है, माइंड मैप थोड़ा सा किसी छोटी चीज को लेकर के भी हो सकता है, कॉन्सेप्ट एक कॉन्सेप्ट को लेकर के होगा, ठीक है ना। तो इस केस में ये क्या करता है, एक जाल बन जाएगा रिलेशनशिप्स आपस में, कॉन्सेप्ट के अंदर सब कॉन्सेप्ट्स के क्या रिलेशनशिप है, ठीक है जी, सही है बात। It is a linear arrangement of all the sub sub concepts of the concept. क्या ये लीनियर लग रहा है आपको? ये स्पाइरल नहीं है अपने आप में, लीनियर होता है सीधी रेखा बस, अच्छा एक के बाद दो, दो के बाद चार, खत्म, ठीक। ये लीनियर तो कहीं से नहीं लग रहा है, एक सीधी रेखा में नहीं है, ये कॉम्प्लेक्स है अपने आप में, एक से दूसरी चीजें पिरोई हुई होती हैं इसमें, तो ये लीनियर नहीं है। They can be used as diagnostic tools to identify difficulties in learning that students are facing, यानी इनको हम यूज कर सकते हैं कि बच्चों को दिक्कत कहां हो रही है। जब आप डायग्नोस कर रहे हैं कि अच्छा इस स्तर पे दिक्कत है बेटा, यहां दिक्कत है, ये वाली चीज को समझने में दिक्कत है, इसको ही नहीं समझ पाए थे इसलिए ये समझ नहीं आया था। डायग्नोस करना मतलब गैप को पता लगाना, बात तो सही है। They help a teacher to gain new insights into the nature of mathematics. भाई टीचर को भी क्या है, नए इंसाइट्स मिल जाएंगे मैथमेटिक्स के बारे में। तीन ऑप्शन सही हो सकते हैं और ये तीसरा हमें पॉजिटिव भी लग रहा है। तो आंसर क्या हो गया हमारा, ए भी सही है, बी गलत है, ए सी और डी ऑप्शन है ऐसा कहीं है हमारे पास डी ऑप्शन। तो इन क्वेश्चन से अगर हम बच के भाग जाएंगे तो कोई क्वेश्चन तो करेंगे हम पेपर में कि नहीं, बताओ एक बार। तो D option is the right answer over here. आगे बढ़े।
देखिएगा, एक छोटा सा तो नहीं कहेंगे, पता नहीं आप देख पा रहे होंगे इसमें या नहीं, जब पीडीएफ आपको मिल जाएगा ये Telegram पे, और इसके मॉक टेस्ट भी मिल जाएगा आपको इस सेशन का Careerwill App पे, और फ्री होगा वो मॉक टेस्ट, तो आप एक बार देख सकते हैं उस चीज को। अच्छा, एक और मॉक टेस्ट का एक पैकेज भी है, फ्री वाले मॉक टेस्ट भी हैं, और I think एक 99 रुपीज का एक मॉक टेस्ट की सीरीज, पूरी टेस्ट सीरीज जैसी लॉन्च की है, तो वो भी आप एक बार चेक कर लेना। Careerwill App download करके कहीं और मत फंस जाना बस, है ना। अब तो कहते हुए डर लगता है, पता नहीं कौन कहाँ किस तरफ भटका दे आपको। देखिएगा, इसमें सब तुक्के लगा रहे हैं, समझते हैं, अगर आप इसको देख पा रहे हैं पहले तो वही जरूरी है। देखिएगा, अगर हम समझने का प्रयास करें तो यहाँ पे देखेंगे फॉर्मेटिव असेसमेंट, रचनात्मक आकलन होता किस लिए? फीडबैक के लिए। रचनात्मक आकलन की अगर हम बात कर रहे हैं, एफए जिसको हम कह रहे हैं, तो देखेंगे children memorising the facts and are assessed through written test. ये कहाँ हो सकता है? चाइल्ड सेंटर्ड में नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। टीचर सेंटर्ड में ऐसा हो सकता है कि बच्चे क्या हैं, रट्टे लगा रहे हैं क्योंकि टीचर ने कह दिया है। तो पहले पहला ऑप्शन ही पढ़ लिया करो, उसके हिसाब से अगर समझ में आ जाए तो ईजी हो जाएगा। पहले ऑप्शन पढ़ लिया आपने तो अब आपको पता है कि टीचर सेंटर्ड के बारे में बात हो रही है, तो बी का फर्स्ट होना चाहिए। बी का फर्स्ट कहीं दिख रहा है आपको? दो जगह पे दिख रहा है बी का फर्स्ट। बी का फर्स्ट ऑप्शन दो जगह पे दिख रहा है, यानी तीन जगह पे दिख रहा है बल्कि, है ना। कई बार तो ऐसा होता है इसी से सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है, बाकी और कहीं होता ही नहीं। तो बी का फोर्थ वाला, चलो एक ऑप्शन तो एलिमिनेट हुआ कम से कम। बी ऑप्शन देखते हैं, ये तो होगा नहीं क्योंकि फोर्थ तो सही नहीं हो सकता। टीचर सेंटर्ड हो गया ये, फॉर्मेटिव का भी पता करेंगे। Children work both individually and in groups are assessed while doing activities. तो ये होता है चाइल्ड सेंटर्ड में, जहां टीचर और बच्चा दोनों ही एक्टिव होते हैं। ये बात हमने सैकड़ों बार पढ़ी है सीडीपी में भी, है ना। तो सी का क्या हो गया? सेकंड ऑप्शन। सी का सेकंड कहीं दिख रहा है हमें? यहीं पे दिख रहा है सिर्फ। सी का सेकंड सिर्फ यही है, बाकी में है ही नहीं। सिंपल आंसर है, अगर आपको वो दोनों के चेक भी नहीं करने तब भी आप आंसर तक पहुंच गए, है ना। इसी को स्मार्टनेस कहते हैं, जो थोड़ी सी मेहनत और समझ से आएगी। अगर आपके कॉन्सेप्ट्स ठीक डेवलप हुए हुए हैं, आपने चार ऑप्शन नहीं भी चेक किए तब भी आपको समझ में आ गया। और ये आपको लग रहा होगा कि अभी तो बड़ा कॉम्प्लेक्स है यार, बट ये खेलना आप सीख जाएंगे, थोड़ी प्रैक्टिस तो कीजिए। अगर हम बात करें यहाँ तो आपके टीचर सेंटर्ड हो गया, चाइल्ड सेंटर्ड हो गया। ग्रुप असेसमेंट का मतलब बच्चे ग्रुप में असेस कर रहे हैं एक दूसरे को, तो helps to assess social skills and cooperative learning process. एक दूसरे की सामाजिक जो भी स्किल्स हैं साथ में कैसे कोऑपरेट कर रहे हैं, ये सब सीख पाएंगे। फॉर्मेटिव असेसमेंट के लिए एक ही उत्तर बचा है, इसको चेक कर लेते हैं। फोर्थ ऑप्शन होगा कि ये क्या लिखा हुआ है आपका, finds out what learning changes and progress has taken place in the child over a period of time in different subjects and other dimensions of personality, यानी scholastic plus co-scholastic दोनों के बारे में आप पता कर पाए। फॉर्मेटिव असेसमेंट में ये चीज होगी, रचनात्मकता की बात होगी। तो A option is the only right answer over here. तो अगर आप सीडीपी अच्छे से पढ़ रहे हैं तो ईश्वर की दुआ से आपका पेपर जो है वो निकल जाएगा, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स की इतनी इतनी प्रैक्टिस तो आप कर ही लेंगे मेरे ख्याल में। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, शुरुआत में मैंने थोड़े से मुश्किल क्वेश्चन डाले हैं ताकि आपका जो एनर्जी है उससे वो बनी रहे, बाद तक जाते जाते अपने आप इजी हो जाएंगे। और यही पेपर में करना है, छोड़ने नहीं है क्वेश्चन, क्योंकि आपको लग रहा होगा चार क्वेश्चन मुश्किल है और आप डर गए, अरे मैथ्स तो बहुत मुश्किल है। आगे देखोगे तो हो सकता है आठ ईजी भी आए, ठीक है ना।
चलिए आगे बढ़ते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। मैं मम्मी कहती हैं आप बहुत स्पीड बढ़ाती, स्पीड बढ़ाती होंगे आप, समझी नहीं आयशा। अम्मी का तो चल जाएगा, उनको स्पीड में लग रहा है, आपको भी स्पीड में लग रहा है तो बताओ, फिर कम कर देंगे, है ना, क्योंकि ये तो अम्मी का बड़प्पन है कि वो देख रही हैं, अदरवाइज अगर पढ़ने वालों को स्पीड में लग रहा है तो आप बता दीजिए। इतनी कहानियां सुना रही हूँ यार, है स्पीड प्रॉब्लम है या क्लैरिटी प्रॉब्लम है? क्लियर समझ में आ रहा है ना? स्पीड कम भी कर सकते हैं, आप खुद भी कर सकते हैं अपने एंड पे, 1.25 वो उल्टा कर लीजिए उसका, 0.5 कर लीजिए। देखिए एक बार, तो which of the following is, YouTube में फीचर है, which of the following is not an appropriate assessment method for primary class children, यानी निम्नलिखित में से कौन सी प्राथमिक कक्षा के छात्रों के आकलन की उपयुक्त विधि नहीं है, बताइएगा। यानी प्राइमरी लेवल पे फर्स्ट टू फिफ्थ लेवल पे बच्चा कितने साल का है, 6 से 10 साल का होगा। अब फर्स्ट टू फिफ्थ लेवल पे 6 से 11 साल का बच्चा अगर है तो फर्स्ट टू फिफ्थ पे आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है उसके आकलन के लिए, उसको असेस करने के लिए। पहला ऑप्शन है a test based on recalling of facts and formulae, यानी एक ऐसा टेस्ट जिसमें सिर्फ रिकॉल बेस्ड चीजें हों, फॉर्मूले के रट्टे लगाए हुए हों। रिकॉल करना कोई अच्छी बात नहीं होती, इसको मेमोराइजेशन या रटना कहते हैं, तो इससे तो आप दूर भाग जाइए। और लेकिन नॉट पूछा था तो यही सही लग रहा है हमें, बाकी देखेंगे तीनों options. A subjective test according to the learning levels of children, यानी बच्चों के स्तर के अनुसार अगर एक सब्जेक्टिव टेस्ट बना रहे हैं उनकी इंडिविजुअल नीड्स को ध्यान रख के, सही है। Using ICT information communication technology, technology का यूज करना पढ़ाने में, ये भी सही है, या आकलन में। यूजिंग कॉन्सेप्ट मैप्स बिल्कुल पॉजिटिव बात है, समझ इससे बेटर होती है, डिफिकल्टीज का पता लगता है, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था। एक परीक्षा जो कि तथ्यों और सूत्रों को स्मरण करने पे आधारित हो, रटने पे आधारित हो, मेमोराइजेशन पे, रिकॉलिंग पे आधारित हो, वो गलत तरीका है, चाहे सब्जेक्ट कोई भी हो। तो ये क्या हुआ, नॉट सही में यही सही है, क्योंकि ए ही गलत है और जो गलत है वही सही है, क्योंकि पूछा ही गलत है, सिंपल बात। आगे बढ़ेंगे, ए ऑप्शन सही था यहाँ पे। अब किसी को कोई और समस्या हो तो बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 देखिएगा एक बार। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कहता है ये समझने का प्रयास आप स्वयं करेंगे। देखिएगा एक बार, आप primary class teacher is using a variety of concrete material, यानी मूर्त सामग्री का प्रयोग, जैसे बॉटल है या फिर एक अबेकस हो सकता है या जियो बोर्ड हो सकता है। ये क्या मूर्त सामग्रियां हैं जिनको टच और फील किया जा सकता है, उनके थ्रू एब्स्ट्रैक्ट अमूर्त अमूर्त कॉन्सेप्ट्स को, संपत्तियों को पढ़ाना। बताइएगा, ठीक है ना, दे देंगे मनीषा ईवीएस और मैथ्स के नोट्स। नोट्स पे काम लगता है, आपको लगता है कि एक तो ये इतने से हैं, बट उस पर मल्टीपल टाइम्स काम लगता है, फिर भी एक आध छोटी मोटी मिस्टेक टाइपिंग की हो जाती है। <clears throat> इतने सारे प्रिंट हो गए घर में इकट्ठे, जिसमें वो बार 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 प्रूफ रीड कर करके कर करके उसमें से कुछ चीजें हटानी है, लगानी है, ये सब, तो कोई दिक्कत नहीं है, मिल जाएंगे एक एक करके। बताइए फटाफट से। ओवर जनरलाइजेशन कहते हैं अयान, उसको क्या समस्या आ रही है? मैराथन कराएंगे जल्दी, जैसे आपको नोट सारे मिल जाएंगे फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में।
चलिए ए ऑप्शन कह रहे हैं फिफ्टी परसेंट लोग। चलिए समझते हैं क्या कहानी है। अगर हम बात करें तो बात हो रही है किसकी, कॉन्क्रीट मटेरियल की, टू टीच, यानी concrete material, teaching learning material, जिसमें आप चार्ट्स वगैरह ले जा सकते हैं, वो भी चीज, वो चीजें जिनको टच फील किया जा सके। तो डाइंस ब्लॉक पढ़ा क्या रहे हैं पहले तो ये देखना जरूरी है ना। To teach place value, place value वही आपका कि इकाई दहाई सैकड़ा क्या है उस तरह से समझाने के लिए, तो डाइंस ब्लॉक का यूज करेंगे। बंडल्स ऑफ मैचस्टिक्स अनबर्न्ट, यानी जो माचिस की तिल्लियां बिना जली हुई, क्योंकि जली हुई माचिस की तिल्ली में कैसे प्लेस वैल्यू समझाओगे, है ना भाई। अगर बिना जली हुई नॉर्मल माचिस की तिल्लियां तो आप लगा के दिखा दोगे, अच्छा ये जो है तीसरे नंबर पर, ये इकाई पे है, ये दहाई पे है, ये वंस पे है, ये टेंस पे है, अच्छा इसका फेस वैल्यू क्या है, अच्छा ये ऐसे देखें तो एक अपने आप में इसकी वैल्यू है। तो ये क्या हुआ, ये आप सिखा सकते हो। डाइंस ब्लॉक में भी यही होता है कि आप प्लेस वैल्यू के लिए, चाहे दिमाग में याद भी रख सकते हैं आप कि प्लेस वैल्यू के लिए डेसिमल वगैरह के लिए भी डाइंस ब्लॉक का यूज कर लिया जाता है। ये क्या है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल है मैथ्स के, ये भी आपको नोट्स में मिल जाएंगे। Fake currency notes, fake currency notes से आप कैसे प्लेस वैल्यू समझाओगे? अब दस रुपए का नोट है, उसमें से पॉइंट फाइव करके फाड़ के थोड़े ना दिखाओगे, तो पॉसिबल नहीं है। अबेकस का प्रयोग डिवीजन को छोड़ के कैलकुलेशन में, नंबर काउंटिंग वगैरह में यूज किया जाता है, मल्टीप्लिकेशन में भी। तो अबेकस भी यहाँ काम में नहीं आएगा, क्योंकि बात किसकी हो रही है, प्लेस वैल्यू की हो रही है। तो वो पॉइंट्स में कैसे दिखाओगे अबेकस में चीजें, या मतलब टेंस और वंस के प्लेस पे कैसे दिखाओगे। Which of the following represents appropriate classification of the concrete material, कौन सा जो है वो सही है इस केस में, प्रोपोर्शनल है, बताइएगा। A and D are proportional, तो डी तो नहीं है। A and D are, A and B are proportional कह सकते हैं कि प्रोपोर्शन दिखा सकते हैं, समानुपाती हैं। बी ऑप्शन कह रहे हैं नहीं, ए ऑप्शन कह रहे हैं फिफ्टी फोर परसेंट लोग। ए कैसे कह रहे हो भाई, ए और डी समानुपाती हैं, इसका प्रयोग तो कर ही नहीं सकते ना आप अबेकस का, यहाँ पे प्रोपोर्शनल कैसे हुआ ये, है, कैसे प्लेस वैल्यू पढ़ाओगे इससे? B option is the right answer. आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिएगा, बच्चे के आकलन की बात है, ये सीसीई आपका हर सब्जेक्ट में काम आ जाएगा। अगर हम बात कर रहे हैं assessing children's previous knowledge of mathematical concepts is important because, यानी बच्चे के पूर्व ज्ञान का, ओल्ड नॉलेज का पता लगाना जरूरी है, उसको चेक करना जरूरी है कि उसको पहले से कितना आता है। नया सब्जेक्ट या नया कॉन्सेप्ट टॉपिक पढ़ाने से पहले इसका रीजन आपको बताना है। फटाफट बताइएगा क्या रीजन होगा इसका। पहला ऑप्शन है it helps in memorising mathematical facts. कोई भी रीजन ये नहीं हो सकता कि बच्चे को रिकॉल कराना, मेमोराइज कराना, रट्टे लगवाना, इसलिए कोई भी पढ़ाई आज की डेट में नहीं करानी चाहिए। ये है बात पेडागॉजी में याद रखना है। Mathematics is integrated with other subjects, यानी मैथमेटिक्स जो है वो दूसरे सब्जेक्ट्स के साथ इंटीग्रेटेड है या नहीं। पूर्व ज्ञान इसलिए थोड़ा ना हम देख रहे हैं कि दूसरे सब्जेक्ट सब्जेक्ट के साथ ये मल्टी डिसिप्लिनरी की बात तो हो नहीं रही है यहाँ पे। यहाँ पे बात हो रही है पूर्व ज्ञान को चेक इसलिए करते हैं कि आगे कैसे पढ़ाएं।
तो इस पे भी हमें डाउट है कि कम सही हो सकता है, फिर भी इसको छोड़ देते हैं। It is helpful in summative assessment. अब जहां पे एक्टिविटी कराई जा रही है, हम चेक कर रहे हैं बच्चों को पहले कितना पता है, आगे सिखाना है। सम्मेटिव असेसमेंट तो जजमेंट के लिए होता है, ये तो फीडबैक के लिए है प्रीवियस नॉलेज, ताकि आप टीचिंग लर्निंग को सुधरवा सकें। ये तो ईयरली और हाफ ईयरली एग्जाम हो गए कि इतने परसेंट मार्क्स आए। Mathematical concepts are hierarchical in nature, यानी प्रीवियस नॉलेज हम इसलिए टेस्ट करा रहे हैं क्योंकि जो गणित के संप्रत्यय हैं वो हायरार्किकल हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स हैं। अगर बच्चों को पहले से नहीं आता मान लीजिए जोड़ना भी, तो आप कैसे उसको आगे की कहानी सुनाएंगे, सम, समझाएंगे, कैसे आप उसको मल्टीप्लिकेशन पे ले जाएंगे, कैसे आप उसको बाकी चीजें सिखा देंगे जब उसको बेसिक कैलकुलेशन भी नहीं आती। तो आप पहले प्रीवियस नॉलेज टेस्ट करते हैं कि ये है किस लेवल पे, उस हिसाब से फिर आप पढ़ाना शुरू करते हैं वहां से। ठीक, तो हायरार्किकल है अपने आप में गणित, इसलिए इसका रीजन ये है ना कि इंटीग्रेट करेंगे दूसरे सब्जेक्ट के साथ, इसलिए थोड़ा ना प्रीवियस नॉलेज की टेस्टिंग इसलिए होती है कि आगे जो पढ़ा रहे हैं वो उसको समझ आएगा कि नहीं आएगा। तो डी ऑप्शन थोड़ा सा अगर आप लॉजिक लगाएंगे तो समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा, आसान सा सवाल है, बहुत ही ईजी है। देखिएगा, कहता है सम ऑफ सिक्स एंड सेवन इज थर्टीन, छह और सात का जो जोड़ है, योग है, वो तेरह है। It is an example of, यानी किस चीज का ये उदाहरण है, ये डेफिनेशन है। क्या ये एडिशन की डेफिनेशन दिख रही है आपको? खुद सोचो। क्या यहाँ पे ये बताया है कि ये जोड़ की परिभाषा है, योग की परिभाषा है, ऐसा कहीं लिखा है कुछ? दिख तो नहीं रहा। देखिएगा, जवाब दीजिएगा। थोड़ा स्लो चल रहे हैं हम कंपैरेटिवली अगर देखा जाए तो। फटाफट से बताइएगा क्या ये परिभाषा है योग की? नहीं लग रही हमें तो, परिभाषा तो यहाँ कोई नहीं दी हुई। प्रपोजिशन है ये, ओपन सेंटेंस है या कंजंक्शन है? बताइएगा। ओपन सेंटेंस यानी मुक्त वाक्य। मुक्त वाक्य क्या होगा? जहां पे बच्चों कह दिया जाए कि तेरह किस किस का योग हो सकता है, तो वो ओपन एंडेड हो जाएगा कि भाई छह और सात का भी हो सकता है, नौ और चार का भी हो सकता है, है ना, ये ओपन एंडेड है। बट ये तो फैक्चुअल है, इसका तो एक ही आंसर है, छह और सात तेरह होते हैं, इसमें तो कुछ कर ही नहीं सकते आप। ओपन कहां से है, तो क्लोज एंडेड है। ये भी हट गया, ये भी हट गया। कंजंक्शन यानी जिसमें दो चीजों को जोड़ के कंपाउंड में दो चीजें काम कर रही हों। यहां जोड़ने का मतलब कंजंक्शन बिल्कुल भी नहीं है कि दो को जोड़ दिया तो ये कंजंक्शन बन गया, है ना। कुछ साथ में जुड़े हुए दो टॉपिक हो उसकी बात कंजंक्शन को हम जोड़ेंगे यहाँ पे। तो ये प्रपोजिशन है, अगर देखा जाए तो क्या है, ये साध्य है, प्रपोजिशन है कि साथ में जोड़ करके अगर एक प्रपोजिशन बेसिकली इसको ऐसे देखिएगा, जब आपको पता हो क्लियरली कि इसका एक ही डिक्लेरेटिव आंसर है कि ये करेंगे तो यही आएगा, तो वो प्रपोजिशनल कहलाते हैं मैथमेटिक्स की भाषा में। अब ये थोड़ा सा मैथमेटिक्स की लैंग्वेज वाली बात हो गई यहाँ पे, अदरवाइज ये कंफ्यूजिंग लग सकता है। तो जब ऐसी स्थिति हो आपको पता है आंसर एक ही होगा तो उसको प्रपोजिशनल कहेंगे, क्योंकि डिक्लेरेटिव नॉलेज वहां शो हो रही है। डिक्लेरेटिव क्या मतलब डिक्लेयर कर दिया, सात और छह जो है तेरह होते हैं, ठीक। तो बी ऑप्शन इसका सही होगा, ये थोड़ा सा फैक्चुअल है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिएगा, एक क्वेश्चन हमें अभी तक फैक्चुअल मिला है जिसमें आपको बिल्कुल प्योर मैथमेटिक्स पता होना चाहिए।
सयान क्या कह रहे हैं, डब्ल्यू बी टेट एग्जाम है इन वन मंथ, एक महीने पहले हर सब्जेक्ट मैंने पेडागॉजी इंक्लूड किया था, पेडागॉजी में दो ऑप्शन में उलझ जाता हूँ, क्या करें? आ, सायन ये बहुत ही नॉर्मल बात है सायन रॉय, और कि ऐसा होता है पेडागॉजी में, बट आप प्रैक्टिस तो करिए, थोड़ा जो नोट्स मिल रहे हैं उनको भी यूज करिए, सीटेट के भी प्रीवियस ईयर करिए, क्योंकि मैंने सुना है कि सिलेबस सेम ही है। तो उस केस में जब आप कॉन्सेप्ट को समझने लगेंगे और देखेंगे कि पहला दूसरे से बेहतर है कि नहीं है ऑप्शन, सबसे बेस्ट कौन सा है, बच्चे की भलाई की बात कौन सा ऑप्शन कर रहा है, एक्टिव बच्चा कहाँ है सबसे ज्यादा, मौका कहाँ ज्यादा सीखने को मिलेगा, उस ऑप्शन की तरफ जाइए अगर आपकी ऐसी कंफ्यूजन बनती भी है तो। और फिर थोड़ा सा आप प्रैक्टिस से भी आपको ये अनुभव हो जाएगा कि कौन सा ऑप्शन आपको किस दिशा में लेके जा रहा है, है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, which of the following levels of cognitive domain are responsible for divergent thinking process. यानी कॉग्निटिव डोमेन की जब हम बात करते हैं, ब्लूम टेक्सोनॉमी पे आ जाइए, उसमें कितने सिक्स लेवल्स हैं, ठीक है, संज्ञानात्मक मतलब दिमाग से रिलेटेड। डाइवर्जेंट थिंकिंग प्रोसेस के लिए किस कौन सा एक पार्ट है, पॉइंट है कॉग्निटिव डोमेन का जो रिस्पॉन्सिबल है। नॉलेज तो बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि इसमें तो सीधा रिकॉल बेस्ड चीजें होती हैं, डेफिनेशन याद कर ली है ना, याद करने वाली चीजें होती हैं कि अच्छा फलानी जगह का नाम बताओ, अच्छा भारत की कैपिटल कौन सी है, तो आप फटाफट से बता दोगे अच्छा न्यू दिल्ली है, दिल्ली है, ठीक। फिर अगर हम बात कर रहे हैं एनालिसिस, इसकी कॉम्प्रिहेंशन की, कॉम्प्रिहेंशन में भी आप समझते हो, आपकी डाइवर्जेंट थिंकिंग प्रोसेस नहीं लगती, आपको समझाया जा रहा है और आप समझ रहे हैं, ठीक है। फिर हम बात करते हैं एप्लीकेशन की, अप्लाई करने में भी डाइवर्जेंट थिंकिंग नहीं लग रही, जो आपने सीखा है उसको सीधा अप्लाई कर रहे हैं आप। एनालिसिस, सिंथेसिस एंड इवैल्यूएशन, ये होते हैं हायर लेवल थिंकिंग स्किल्स, और डाइवर्जेंट थिंकिंग में हायर लेवल स्किल्स की ही जरूरत होती है। तो आप एनालाइज करें चीजों को, टुकड़ों में विभाजित करें, उसके लिए आपको सोचना पड़ेगा कहाँ गलती हो रही है पेपर में, क्यों हो रही है, क्या कमी है, टुकड़ों में तोड़ के देखना पड़ेगा, एनालाइज करेंगे जैसे हम अभी कर रहे हैं, तो इसमें डाइवर्जेंट थिंकिंग लगती है, दिशाओं में सोचना पड़ता है। सिंथेसिस, सिंथेसिस तो अपने आप में ही सब कुछ जितना भी आपको पता है उसको जोड़ के कुछ नया बनाना सिंथेसिस है, क्रिएटिंग भी कहते हैं इसको। तो ये तो डाइवर्जेंट थिंकिंग है ही, ये तो क्रिएटिविटी का अच्छा खासा उदाहरण है। इवैल्यूएशन में भी आपको जजमेंट का, चीजों को रिफ्लेक्ट करने का सारा प्रयोग करना पड़ेगा, तभी आप किसी चीज का मूल्यांकन कर पाएंगे। पहले तो यही हाईएस्ट होता था, आज की डेट में ये है। Knowledge analysis and evaluation, knowledge तो कतई भी डाइवर्जेंट नहीं हो सकता है ना, कॉम्प्रिहेंशन भी डाइवर्जेंट नहीं हो सकता, ठीक। तो बाकी ऑप्शन तो बचे ही नहीं, बी ऑप्शन ही एकमात्र सही उत्तर है इसका, ठीक है। ब्लूम टेक्सोनॉमी कराई हुई है, ये कॉग्निटिव डोमेन ही इंपॉर्टेंट है, ये तो कराया ही हुआ है। एक और सवाल आपके सामने है जिसको देख के आपको घबराना नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिएगा फटाफट से, टाइम टेकिंग है थोड़ा सा ये, बट इसीलिए आपको अलग अलग सेट से प्रैक्टिस थोड़ी कर लेनी है, ठीक है जी। हाँ, पेपर वन पेपर टू दोनों के लिए है हेमलता जो नोट्स प्रोवाइड किए हैं, और उन नोट्स में जो महत्वपूर्ण से भी ज्यादा महत्वपूर्ण चीजें हैं वो हैं जो आती ही हैं, है ना।
क्योंकि मान लीजिए अभी जैसे किसी ने ये टॉपिक बताया था, मैंने यहाँ लिखा हुआ है डी सजेस्टोपीडिया, अभी एक बार अगर पेपर में आया एक नंबर में तो ऐसे एक दो क्वेश्चन जरूर मिलेंगे जो पहले शायद कभी देखे भी ना हो, तो उसके लिए दुखी नहीं होना उस टाइम पे। एक्स्ट्रा में अगर टाइम है पढ़ के जाओ, सब कुछ अच्छी बात है, लेकिन अब लास्ट टाइम क्योंकि चल रहा है तो इसलिए नोट्स में वही चीजें हैं जो बहुत जरूरी हैं, जो बार बार रिपीटेडली आती हैं, जो आपको स्कोर अच्छा करा सकती हैं। तो एक दो क्वेश्चन का तो आपको मार्जिन लेके चलना पड़ता है कि भैया ये हो सकता है कि नए आ जाएं या अलग आ जाएं या हमसे सॉल्व ना हो पाए, बट जो जरूरी है जो आता है हर बार वो गलत करोगे तो फिर कोई बचाव नहीं है दुनिया में। सी ऑप्शन कह रहे हैं 84% लोग। चलिए समझते हैं। टू सॉल्व 76 इंटू 32, यानी 76 को गुणा करना है 32 से। A student uses the following method. Student क्या करता है, एक मेथड प्रयोग करता है 76 इंटू 32 करने के लिए। वो 70 प्लस 6 लिखता है ब्रैकेट में और मल्टीप्लिकेशन लगाता है, 30 प्लस 2 कर देता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। 70 इंटू 30 प्लस 6 इंटू 30, ऐसे करते थे ना हम लोग, दोनों को एक एक से करेंगे मल्टीप्लाई, फिर जोड़ेंगे, फिर ये करेंगे। टोटल जो जोड़ है वो सॉरी गुणनफल है वो निकल करके कितना आ रहा है, इतना आएगा। ठीक है ना। ये यहाँ पे एक बार ही हटा दीजिएगा, ये टाइपिंग मिस्टेक हुई है, 180 के बीच में जोड़ का निशान लगेगा। ठीक है, हिंदी में देख लो एक बार, ठीक है। तो कुल मिला के अगर आपको मान लीजिए कुछ नहीं पता, हम मान लेते हैं आपको नहीं पता ये क्या प्रॉपर्टी है, क्या चल रहा है, आपके सर में दर्द हो गया उसको देख के, हालांकि होना नहीं चाहिए क्योंकि तोड़ के ही लिखा है, बस अलग अलग वे में लिख दिया है कि इसको ऐसे भी कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन का ये भी तरीका हो सकता है। आपको या तो सिंपल गुणा करनी आती हो अगर तेज है आपकी गुणा, नहीं तो आपने देख लिया कि हाँ बच्चे ने आंसर तक पहुंच गया डिफरेंट डिफरेंट तरीके से, इसको देख के वैसे भी पता चल जाएगा कि डाइवर्जेंट थिंकिंग लगाई है बच्चे ने। ठीक, for the above method which of the following statements is true, यानी कौन सा एक स्टेटमेंट सही है ऊपर दिए गए मेथड के लिए। तो या तो आप इस मेथड को देख के समझ जाएं कि बच्चे ने ब्रेक करके अलग अलग तरीके अपनाए हैं, या फिर अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा और आपको मल्टीप्लिकेशन आपकी तेज है करके देखना चाहते हैं, ज्यादा समय है पेपर में, तो ये करके देख लीजिए। अगर आंसर सही आ रहा है इसका मतलब बच्चे ने कोशिश तो की है। आते हैं फर्स्ट ऑप्शन पे, informal techniques of problem solving should be discouraged, यानी अधिगमकर्ताओं में समस्या समाधान की अनौपचारिक तकनीक, यानी जो औपचारिक नहीं है, जिनको हम जनरली क्लासरूम में यूज नहीं कर रहे हैं, तो हम बच्चों को अल्टरनेटिव मेथड से सॉल्व ही नहीं करने देंगे, तो ये गलत है। डिस्करेज नहीं करेंगे, एनकरेज ही करेंगे, उसको सोचने का मौका देना है। Student does not have conceptual knowledge of multiplication, ऐसा होता तो फिर वो इतना दिमाग कैसे लगाता। The method used by student reflects her understanding of the properties of multiplication, के मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज कैसे वर्क करती हैं ये पता है बच्चे को, ये दर्शाता है। चलिए पॉजिटिव लग रहा है। Student will get zero marks in written test for using this method. अब वो वाला टीचर आपको नहीं बनना है कि बच्चा अगर ऑल्टरनेटिव थिंकिंग प्रयोग कर रहा है, डाइवर्जेंट थिंकिंग प्रयोग कर रहा है, तो आपका नहीं मैंने जैसे बताया था वैसे तो किया नहीं, एक शब्द चेंज कैसे किया, चलो दो नंबर कट गए, ये नहीं करना। तो C option is the right answer. आगे बढ़ेंगे और उसको समझा सकते हैं कि ठीक है ये सारी चीजें आपको पता है, अच्छी बात है, तो उस पर चर्चा कर सकते हैं, लेकिन किया तो उसने सही ही है सॉल्व। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, ये बहुत बार पूछा जाता है जियो बोर्ड पे question, the most appropriate reason for introducing geo board based activities could be, यानी जियो बोर्ड पर आधारित क्रियाकलापों से परिचय देने के लिए उपयुक्त कारण हो सकता है। यानी जियो बोर्ड बेस्ड एक्टिविटीज जो हम कराते हैं उसका रीजन क्या होगा ये पूछा है।
केडी कह रहे हैं मैम जब मैं स्कूल में थी तब एफ ए एस ए, क्या पूछ रहे हो भाई, ऐसे थे क्यों होता है, अब समझ में आ रहा है। हाँ वेरी गुड, यही तो दिक्कत है ना हमारे साथ, हम सिर्फ किताबों में रह जाती हैं बहुत सारी चीज़ें जो कि रहनी नहीं चाहिए, बट उसको नए लोग ही चेंज करेंगे, थोड़ा थोड़ा अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। 2018 से जुड़ा हुआ हूँ आपसे, अमानत शेख कह रहे हैं, और पेपर वन में 111 नंबर है, पेपर टू में 99, बट बिहार में आरजेडी ने धोखा दे दिया गर्लफ्रेंड की तरह। अच्छा वैकेंसी नहीं निकाल रहा है, आप ही रख लो, सिर्फ खाना दे देना। अमानत, ये जो आपने डीपी लगाई हुई है मैकबुक के साथ, इसके बाद लग नहीं रहा आपको खाना देने की ज़रूरत है, हमें ही आना पड़ेगा उल्टा, है ना। और <laughs> अगर हम बात करें, है ना, ऐसा नहीं है किसी को बच्चों को पढ़ाओ आसपास, इतना तो ये पढ़ाना ही तो है स्कूल में जाके भी फाइनली, तो ईगो पे लेना है कि जब तक सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी तब तक पढ़ाएंगे नहीं कहीं, पढ़ाने से कुछ नुकसान तो होगा नहीं मेरे ख्याल में। और दूसरी बात रही जब निकलेगी वैकेंसी अभी तो और क्या ही कर सकते हैं। बात रही गर्लफ्रेंड के धोखा देने की, ऐसा नहीं है, इसका वाइस वर्सा भी ट्रू हो सकता है, है ना, ऐसे जेंडर स्टीरियोटाइपिंग नहीं करनी है, ठीक है ना, वेट कर लो, कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए आते हैं, समझते हैं। खतरनाक लोग हो आप लोग, हैं, कुछ और नहीं मिलता, सौ सौ रुपए के सुपर चैट करके ये कह रहे हो यहाँ रख लो खाना खाने के लिए, कैसी बातें करते हो यार, अच्छा मजाक है। देखो एक बार अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 15 की, the most appropriate reason for introducing geo board based activities. Geo board क्या होता है? बेसिकली ज्योमेट्रिकल शेप्स को समझने के लिए एक बोर्ड होता है जिसपे आप नेल्स लगा करके, मतलब वो जो आ, कीले या जो पिन्स होती हैं उनका यूज करके आप ऐसी शेप्स दिखा सकते हो बच्चों को, और ये कॉन्क्रीट रूप में कि बच्चों को समझ में आ जाए, अच्छा ट्रायंगल की शेप बनानी है ऐसे बन सकती है, ये ऐसा ट्रायंगल होता है, ये चार शेप का स्क्वायर होता है, मतलब चार साइड इक्वल है तो ये स्क्वायर है। फिर अगर हम बात कर रहे हैं ये आपका रेक्टेंगुलर है, इस तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट चीजें दिखा सकते हो, जो ज्योमेट्रिकल शेप्स हैं बेसिकली वो आप दर्शा सकते हो जियो बोर्ड पे। ये बात हमें समझ में आ गई। अब फिर से सॉल्व करने की कोशिश करो, इस बार हो जाएगा, ठीक है जी। बाकी अमानत धन्यवाद, आप 2018 से जुड़े हुए हैं, आप let's learn की अमानत हैं, बहुत ही अच्छा लगा जान करके। पागल हो गए क्या लोग, में ऐसे होता है, देखो बेरोजगारी में थोड़ा दिक्कत हो जाती है। <laughs> देखो एक बार <laughs> आयशा कह रही है हंड्रेड मुझे दे देता ब्रो, आयशा ब्रो कह के तो बिल्कुल नहीं देगा वो, ठीक है। <laughs> चलो खैर कोई बात नहीं, छोड़ो इन बातों को। अगर हम बात करें <laughs> देखो एक बार हंड्रेड छोड़ो, दस रुपये नहीं मिलेंगे आपको आयशा। देखिएगा एक बार, अगर हम बात करें, मजाक कर रही हूँ, इधर आ जाओ। पहले हमारे इंडियंस के साथ ये प्रॉब्लम है, हम सीधे रिश्ते बनाते हैं। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिएगा, the most appropriate reason for introducing geo board. ये मजाक मैं कर सकती हूँ सिर्फ यहाँ पे, दिल पे नहीं लेना, ये सब काल्पनिक बिल्कुल इमेजिनरी बातें चल रही हैं। देखो एक बार, अगर हम बात करें जियो बोर्ड बेस्ड एक्टिविटीज की, तो to teach lines and angles to learners, यानी अधिगमकर्ताओं को रेखाओं और कोणों को पढ़ाना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
To teach different types of triangles to learners, अच्छा चलो मान लिया। To teach volume to learners, volume के लिए तो आप इसको कैसे ही बढ़ा पाएंगे, है ना। अब ये कोई ग्लास तो बना नहीं देंगे, उसके अंदर पानी डाल देंगे, जियो बोर्ड में ऐसा तो कोई जगह होती नहीं है। To provide concrete representations for many investigations in geometrical concepts, क्या ये दोनों ऑप्शन सही थे, लेकिन इन दोनों से बेहतर नहीं है क्या ये? इन दोनों को अपने अंदर समाहित कर दिया, इंक्लूसिव है, ज्यादा इंक्लूसिव ऑप्शन है, कह सकते हैं कि नहीं कह सकते? तो विभिन्न ज्यामितीय अवधारणाओं की जांच अन्वेषण के लिए मूर्त प्रदर्शन देना, यानी to provide concrete representation. Concrete representation क्या है? आपने ट्रायंगल कहा, कहा तीन साइड्स होती हैं, आपने कहा कि स्क्वायर होता है, फोर साइड्स इक्वल होती हैं, ये कह दिया आपने। लेकिन जब आपने इस पिक्चर के थ्रू ये दिखाया या जियो बोर्ड का इस्तेमाल करके दिखाया, तो ये चीज अब तक एब्स्ट्रैक्ट थी जब आप कह रहे थे फोर साइड्स जिसकी इक्वल हो, ट्रायंगल ये होता है, ये होता है, लेकिन जब आपने दिखा दिया तो ये कॉन्क्रीट मटीरियल बन गया, ये कॉन्क्रीट रिप्रेजेंटेशन हो गई, ये मूर्त प्रदर्शन हो गया कि आपने रिप्रेजेंट करके दिखा दिया कि ये चीजें असलियत में कैसी होती हैं। तो ये एक अच्छा टीचिंग लर्निंग मटेरियल बन गया आपके केस में। बिल्कुल सही बात है, गलत तो नहीं है ये बात, ठीक है ना। तो जिससे आप ज्योमेट्रिकल कॉन्सेप्ट्स के लिए यूज होता है, सही है बात, गलत है? बिल्कुल सही है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा, फटाफट से जवाब दीजिएगा, बस सबकी नींद खुल जाती है एक बार गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बोल दो कोई आके पोल में या कोई सुपर चैट में, बस इनको एकदम आंखें खुल जाती हैं, तुरंत पढ़ने पे ध्यान पूरा वापस आ जाता है, है? <laughs> सिर्फ कल्पना की और कल्पनाशीलता की बातें हैं, बहुत सिर्फ कल्पना करें और कल्पनाशील बने। वाह वाह रजनी वाह, गजब कर दिया यार, आप तो सच में क्रिएटिव निकले, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। हिमांशु मैम मुझे अपना मोबाइल दे दो, मनीषा कह रही हैं। मनीषा आप बहुत ही बेहतर करें जीवन में, ऐसे चार मोबाइल आप <laughs> मुझे दें, ठीक है। <laughs> मजाक कर रही हूँ यार, देखो एक बार पढ़ लो, फालतू बातें सारी करनी है इनको। क्वेश्चन नंबर 16 देखो, which of the following represents the correct sequence of development of geometrical understanding according to Van Hiele's theory. Van Hiele आ चुके हैं जिनसे सबको बुखार चढ़ता है देख करके। वैन हील की थियरी आपको नोट्स में भी मिलेगी और मैराथन सेशन में भी हम डिस्कस करेंगे। तो वैन हील की जब हम बात कर रहे हैं, या हिंदी में कहें वैन हीले की जब हम बात कर रहे हैं, इनके सिद्धांत के अनुसार कौन सा क्रम ज्यामितीय स्तर के लिए सही है? ये ज्योमेट्री के बारे में ही बात करते हैं वैन हील। इन्होंने कुछ पांच लेवल्स दिए हुए हैं जो जीरो से शुरू होते हैं, तो नंबर के हिसाब से चार है, वैसे पांच लेवल्स हैं। कि आप पहले सबसे पहले देखते हैं तो खुद बताओ, फिर तो आंसर ही पता लग जाएगा आपको अगर मैंने कुछ बता दिया तो। बताइए फटाफट से। <clears throat> बहुत ही बढ़िया, आप लोग इतनी संख्या में अभी जुड़े हुए हैं, लगभग तीस हजार लोग, दस बजे रात के, सवा दस बजे जब सोना होता है आपको। सामने से पढ़ने में बहुत मजा आएगा। हाँ मिलेंगे मिलेंगे, अभी जल्दी ही ऑफलाइन क्लास दिल्ली में हम फ्री देने वाले हैं आपको सीटेट के लिए, देखिएगा, तैयार रहिए आप अपना टिकट विकट करा के।
पेपर की डेट कब तक होगी क्लियर नहीं है, कब होगी वो। यार सेकेंड वीक से पहले तो दिव्यांशी होता हुआ नजर नहीं आ रहा एग्जाम आपका, यानी 15-16 से पहले तो नहीं नजर आ रहा। और आज किसी ने मुझे मेल भी किया हुआ था कैलकुलेट करके कुछ, तो तो उनके हिसाब से देखा जाए तो वो 19 बता रहे थे, जो कि लॉजिकल भी लग रहा था, उसके रीजंस हैं जो इन्होंने डेट्स दी हुई हैं एप्लीकेशन की एंड ऑल एंड ऑल। तो सेकंड वीक से पहले तो वैसे भी नजर नहीं आ रहा था, क्योंकि 3 तारीख तक तो आपका अभी वही सब चलेगा, फिर सेकंड वीक से पहले नहीं होगा मेरे ख्याल में, है ना। 16 से पहले, 16 के बाद ही बाद मानो। <clears throat> मोहम्मद आरजू कह रहे हैं मैम, और उन्होंने वैसे भी लिखा हुआ जनवरी तक चलेंगे ही। मैम मैं और अंकल वकारुद्दीन अंकल आपकी लाइव क्लास कर रहे हैं मैम, हम लोग आशीर्वाद दीजिए हम लोग पास हो जाएं। अंकल का शादी CTET के लिए रुका हुआ है। I understand, I understand Mohammad Arzoo. देख रहे हो ये होती है सभ्यता, संस्कृति, <laughs> देख पा रहे हो, मेहनत कर रहे हैं अंकल, लेकिन नहीं अभी क्या नाम था उनका, नाम ही भूल गई मैं तो, मन्नत आई थिंक कुछ तो नाम था, छोड़ो, अमानत, तो अमानत को तो बुरी बुरी बातें कहनी है। देखो एक बार अगर हम बात करते हैं बी ऑप्शन की, तो बिल्कुल मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट है भाई मोहम्मद। देखिए वैन हील की थियरी का सीक्वेंस बता दो, सारी बात खत्म हो जाएगी। Recognition, relationships, analysis, deduction, axiomatics. Recognition, इसको विजुअलाइजेशन भी कहते हैं। जब आप शेप देखते हैं तो आपको समझ में आ जाता है, मतलब आप डिफरेंस कर पाते हैं। बेसिकली शेप के आधार पे आप चीज देखते हैं। आपके लिए सर्कल भी सर्कल है और आपके लिए ओवल भी सर्कल ही जैसा होता है, तो आप शेप या विजुअलाइजेशन के बेसिस पे समझते हैं चीजों को। फिर आप इनकी प्रॉपर्टीज में डिफरेंसेस समझने लगते हैं तो आप एनालाइज करने लगते हैं। फिर आप देखते हैं रिलेशनशिप दोनों में क्या है, अगर जो स्क्वायर है और ट्रायंगल वो है रेक्टेंगुलर, तो इनमें क्या रिलेशनशिप होता है, कैसे आप इसको समझेंगे। जिस फिर उसके बाद आता है डिडक्शन और एक्सियोमेटिक्स। बात तो ठीक लग रही है, बी ऑप्शन ही आप लोग कह भी रहे हैं। अब मैं आपको दिखा देती हूँ वैन हील की थियोरी। ये थोड़ा सा फैक्चुअल क्वेश्चन हो गया, ये या तो आपको पता है या तो आपको नहीं पता है। देखिएगा एक बार इस पे, हालांकि हम चर्चा अलग से भी करेंगे। सबसे पहला होता है शेप्स, इसी को विजुअलाइजेशन कहते हैं। जीरो लेवल है, ज्योमेट्रिकल शेप्स को पढ़ने के लिए ये सारे लेवल्स इन्होंने दिए हैं। तो शेप्स जिसको उन्होंने विजुअलाइजेशन कहा था वहां पे, या रिलेशनशिप्स जैसा कोई एक वर्ड आई थिंक दिया होगा। रिकॉग्निशन, क्या आप पहचान पाते हैं शेप के बेसिस पे, विजुअलाइज कर पाते हैं कि ये ट्रायंगल है या जो भी है, मतलब आप शेप, आप सर्कल को भी गोल ही मानते हैं और आप ओवल को भी गोल ही मानते हैं। शेप के आधार पे आप देखते हैं। आपको जब आप छोटे बच्चे हैं और आपको प्रॉपर्टीज का नहीं पता होता तब की बात चल रही है। फिर आती है बात किसकी, क्लासेस ऑफ शेप्स की, यानी अब आप एनालाइज करना सीखते हैं क्या प्रॉपर्टीज होती हैं शेप्स की, तो एनालिसिस आता है। फिर उसके बाद जाकर के आप पहुंचते हैं इनफॉर्मल डिडक्शन पे, ठीक है, जहां आप रिलेशनशिप भी देख पा रहे हैं प्रॉपर्टीज के बीच और समझ पा रहे हैं कि कहानी चल क्या रही है, इसी को रिलेशनशिप्स कह रहे थे हम। फिर आपका एक्सियोमेटिक आ जाता है, जो कि <clears throat> यहाँ पे अगर हम देखेंगे, वैसे यहीं तक क्वेश्चन आता है डिडक्शन तक ही जनरली, उसके आगे आता नहीं है।
तो यहीं पे कहानी खत्म हो जाएगी, इसको अलग से भी करने वाले हैं हम। एक बार इसको पढ़ लेना क्योंकि इजी है, अगर आप पढ़ोगे इसमें छोटी छोटी चीजें लिखी हुई हैं। क्वेश्चन नंबर 17 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 17, और थोड़ा याद करने वाला भी है ये टॉपिक, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 17 देखिएगा। इतने मैं आपके सुपर चैट पढ़ लेती हूँ। Neha Topo, thank you ma'am, 1 month आपके वीडियोस देखकर ही मेरा सीजी टेट क्लियर हो गया, होप कर रहे हैं अब सी टेट भी हो जाएगा। कोई और भी क्वेश्चन था यार, वो तो छूट ही गया, पढ़ा था तुमने? हाँ बिल्कुल होगा, सी टेट तो होगा ही जब सी जी टेट भी हो गया। नेहा बस पढ़ते रहो लगातार। देखिएगा 17 का बी कह रहे हैं लोग, समझते हैं। अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 17 की, तो which of the following statement is not correct, यानी कौन सी एक बात सही नहीं है नेचर ऑफ मैथमेटिक्स, यानी गणित की प्रकृति के बारे में। नेचर ऑफ मैथमेटिक्स पहला टॉपिक है अगर आप पेडागॉजी उठा करके देखते हैं, और it is a science of space, magnitude and measurement. चलिए ठीक है। Mathematical knowledge is exact, systematic and logical. हाँ एग्जैक्ट होती है, सिस्टमेटिक होती है, लॉजिकल होती है, दो प्लस दो चार ही होंगे, कुछ और नहीं हो सकते। पेडागॉजी में ऐसा नहीं होता। जबकि mathematical language is well defined and clear, ये भी बात सही है, टू द पॉइंट होती है। All axioms and postulates are proved facts in mathematics, ये कहना यहाँ बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि एक्सियोम्स और पोस्टुलेट की जब हम बात करते हैं तो ये दोनों ही क्या है, अज्यूम्ड ट्रुथ्स हैं, मान लिए गए हैं कि ऐसा सही होता है, है ना। ये कोई ऐसा नहीं है कि ये फैक्ट्स हैं, ये मान लिए गए हैं, अज्यूम्ड हैं कि ऐसा होता है, ठीक है। पोस्टुलेट्स के केस में क्या है कि ये ज्योमेट्रिकल कॉन्सेप्ट्स के बारे में अवधारणाएं होती हैं, एक्सियोम्स बाकी अर्थमेटिकल जितने भी अदर देन ज्योमेट्री अवधारणाएं होंगी जिनको हम मान लेते हैं, उनको एक्सियोम्स या पोस्टुलेट्स कहा जाता है कि हाँ भैया ये सिद्धांत पड़ गया या ये चीज ऐसे ही होगी। तो D option is the right answer, ये दोनों फैक्ट बिल्कुल नहीं होते। क्वेश्चन नंबर 18, मतलब हमेशा फैक्ट हो ये तो जरूरी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा और समझते हैं, पोल में आप जवाब देंगे फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 18 क्या कहता है, in a math unit unit test Miss Fatima has included a question. Question क्या इंक्लूड किया मिस फातिमा ने जो कि टीचर हैं, if the sum of two numbers is 17, यानी दो संख्याओं का सम जो है 17 है, दो संख्याओं का योग, what are the numbers, this is an example of. दो संख्याओं का योग कितना है 17, तो ये क्या है, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, ऑप्शंस तो दिए नहीं है, कौन सी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कहेंगे हम इसको। कॉन्टेक्स्ट बेस्ड है, कॉन्टेक्स्ट बेस्ड वो होगा जब कोई वर्ड प्रॉब्लम दी हो, कोई सिचुएशन दी हो। फिर है क्लोज एंडेड है, क्लोज एंडेड इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि इसका सिर्फ एक उत्तर नहीं है। यहां पे जैसे ये लिखा होता कि 9 और 8 कितने होते हैं, 17 होते हैं, तो ये हो जाता फैक्चुअल या क्लोज एंडेड, लेकिन ऐसा नहीं लिखा भाई। 17 तो कई संख्याओं का योग हो सकता है, आप इसको 9 और 8 कह लीजिए, आप इसको 10 और 7 कह लीजिए।
ठीक है। और कई लोग इसको तेरह और, और चौदह चार भी कह देंगे। तो इस तरह से बहुत सारी संख्याओं का योग सत्रह आ सकता है। तो ये ओपन एंडेड हो गया, इजी है, ये तो फ्री के नंबर है एक तरह से, मुक्त श्रेय वाले या मुक्त उत्तर वाले प्रश्न हैं ये। D option is the right answer. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर। देखिएगा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिएगा क्या कहता है, consider the following statements and choose the correct option. यानी आपको स्टेटमेंट पढ़ने हैं और सही ऑप्शन पता करना है। सिर्फ दो ही स्टेटमेंट है, ज्यादा नहीं है। क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट, ये हम रोज पढ़ते हैं, सीडीपी में कहीं ना कहीं आता ही है, एनआरटी और सीआरटी, ठीक है। क्राइटेरियन सीटेट याद रखना है, जिसमें क्राइटेरिया होगा उतना पास कर लो। नॉर्म रेफरेंस में क्या होता है, मेरिट वाली वाला सीन है कि आप दूसरों से आपको आगे आना पड़ेगा, जैसे केंद्रीय विद्यालय, D plus B, super TET या जहां पे भी नौकरी मिल रही है उन एग्जाम्स में। टेट वाले क्वालिफाइंग है, जो क्वालिफाइंग जैसे एग्जाम होते हैं वो क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट का उदाहरण है। और ये दोनों स्टैंडर्डाइज टेस्ट के अंदर आते हैं, मानकीकृत परीक्षण के अंदर, जिसको बहुत सारे लोग एक साथ दे सकते हैं, लाखों लोग। और मानकीकृत परीक्षणों का जो विशेषता है, यानी स्टैंडर्डाइज टेस्ट की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो क्या हैं, एक तो ये वैलिड होते हैं, यानी जिस उद्देश्य के लिए बनाए गए हैं उसी उद्देश्य पे काम करेंगे, रिलायबल होते हैं, कितनी भी बार आप चेक कर लीजिए रिजल्ट सेम आएगा, और इनमें ऑब्जेक्टिविटी पाई जाती है, यानी ऐसा नहीं है कि आंसर कुछ का कुछ हो जाए। मैम मेरा कर्नाटका टेस्ट जस्ट थ्री मार्क्स से रह गया ड्यू टू कंफ्यूजन, अभी मुझे किसी हालत में सीटेट क्लियर करना है, मुझे आपकी बहुत दुआ की ज़रूरत है, दवा की ज़रूरत है आशिया, आपको दुआ से ज़्यादा। और मान लिया बिल्कुल, मतलब दुआएं ऑफकोर्स मेरे साथ हैं, मतलब मेरी साथ ही हैं आप सभी के आशिया। इसमें आपको एक तो नोट्स मल्टीपल टाइम्स पढ़ने हैं, जितना हो सके ऑनलाइन पेपर सारे बिल्कुल अच्छे से एनालाइज कर लो। वो कंफ्यूजन दो तीन मार्क्स से रहने का मतलब है कि अभी मेहनत इतनी करनी थी कि दस नंबर ज़्यादा आते, फिर वो रहता नहीं एटलीस्ट। देखिएगा डी ऑप्शन कह रहे हैं आप लोग, only statement B is correct. पढ़ते हैं, reference test, criterion reference test assessment is to evaluate the learning of the students with respect to a criteria, यानी एक मानदंड संदर्भित आकलन विद्यार्थियों का किसी मापदंड के आधार पर मूल्यांकन करना है। यानी कोई एक क्राइटेरिया सेट है कि भैया सिक्सटी परसेंट नंबर ले आओ सीटेट में, नंबर आ जाए नब्बे आपके डेढ़ सौ में से, तो आप हो गए पास। ये क्या एक क्राइटेरिया सेट है अगेंस्ट अ क्राइटेरिया। ये मैंने नोट्स में दिया हुआ है, आज I think आपको मिले हैं जो इंग्लिश पेडागॉजी के नोट्स। अगर हम बात करते हैं नॉर्म रेफरेंस टेस्ट की, तो it is useful in diagnostic testing and remedial teaching. देखो नॉर्म रेफरेंस टेस्ट बिल्कुल भी डायग्नोस्टिक और रेमेडियल में काम नहीं आता, ये सीधा सीधा आपको नौकरी दिलाएगा अगर आप मेरिट में आ रहे हैं। आपके डायग्नोस्टिसिटी गई तेल लेने, कोई आपके गैप पता नहीं करने वाला, क्या हुआ था, कहाँ गलती रह गई, कुछ नहीं है ना। ये कोई फॉर्मेटिव टेस्ट तो नहीं है, ये तो स्टैंडर्डाइज टेस्ट है। स्टैंडर्डाइज टेस्ट तो वैसे भी गैप का पता नहीं करते, ये तो जजमेंटल होते हैं इन नेचर। तो ये क्या हुआ, ए ही सही है सिर्फ, only statement A is correct.
या बोथ स्टेटमेंट, नहीं नहीं नहीं, ये बी ही ऑप्शन होगा, इसमें सिर्फ स्टेटमेंट ए ही सही है, बाकी जो है वो गलत है। किसी ने सवाल पूछा है, अच्छा वो तो सेम ही क्वेश्चन है, कोई बात नहीं। कार्टेट आपका गड़बड़ हुआ है तो अब गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, कोशिश यही रखिए और जितना हो सके प्रीवियस ईयर और जो भी सिलेबस है उसको आधार बना के चलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपका बी ऑप्शन था यहाँ सही, ए तो सही था, बाकी बी गलत था। देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिएगा, Manpreet has good mathematical reasoning so she will have, यानी मनप्रीत एक बच्ची है जिसकी गणितीय तर्कणा अच्छी है, मैथमेटिकल इंटेलिजेंस अच्छी है, गार्डनर जिसको कहते हैं, तो लॉजिकल मैथमेटिकल एबिलिटी इस बच्ची के अंदर पाई जाएगी। तो इस केस में आप क्या सोचते हैं जरा बता दीजिए, फटाफट से बताइए, बताइए बताइए। कोई बात नहीं, अगर पहली बार ये सेशन लगा रहे हो मैथ्स का तो थोड़ा तो गलत होगा ही ना। इनको मल्टीपल टाइम्स समझ के रिवाइज करके एक एक ऑप्शन को बार बार पढ़ना है इन थर्टी क्वेश्चंस के। एक तो ये चुने हुए क्वेश्चंस है, ऐसा नहीं है कि ये एमआई वाले क्वेश्चंस नहीं है। देखिएगा मनप्रीत एक बच्ची है जिनके पास अच्छी गणितीय तर्कणा है, रीजनिंग एबिलिटी है, मैथमेटिकल एबिलिटी है, तो ये क्या करेंगी? Ability to think logically and systematically, हाँ बिल्कुल सही बात है। रिकॉल करना कोई रीजनिंग में नहीं आता, तर्क में नहीं आता। मान लीजिए आप कोई चीज भूल रहे हैं तो उसका मतलब ये थोड़ी आपके तर्क में कमी है, है ना। Ability to do errorless calculation, क्या मतलब बच्चों को रोबोट बनाना चाह रहे हैं कि जिसमें तर्क या जिस, जो इंटेलिजेंट होगा उससे कभी गलती नहीं होगी। Ability to recite mathematical formula correctly, यानी रट्टे लगा ले मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट का, इसको तो मेमोराइजेशन स्किल कहेंगे। फिर तार्किक और व्यवस्थित रूप से सोचने की क्षमता होगी, सिस्टमेटिकली और लॉजिकली सोच पाएगी बच्ची, क्योंकि मैथमेटिकल और रीजनिंग एबिलिटी इसी के साथ, इसी को डिनोट करती है अगर देखा जाए तो। A option is the right answer. Question number twenty one देखिएगा, कोठारी आयोग से एक क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है बट ये थोड़ा भटका सकता है हमें। जवाब दीजिएगा फटाफट, जवाब दीजिएगा जवाब। केवीएस के बैच के बारे में सीटेट के जस्ट बाद निकलेगा, अभी आप पढ़ाई कीजिए या फिर जब वैकेंसी आएगी तब। सीटेट के बाद तो निकलता ही है जनरली, क्योंकि कुछ लोगों को तैयारी करनी होती है, एक दिन में तैयारी नहीं हो जाती सीटेट के बाद। कोई बात नहीं नम्रता, कुछ तो लोग कहेंगे, जनरलाइजेशन बता देंगे यार, कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन नहीं लेने का, स्टाइल में रहने का। आपकी क्लास इतना इंटरेस्टिंग होता है कि कितना भी नींद में क्यों ना हो, बट क्लास देखते ही नींद गायब हो जाती है। बहुत ही बढ़िया गौतम, दिमाग में भी जानी चाहिए ना चीज़ें, ऐसा तो नहीं है बस नींद गायब करने के लिए क्लास देख रहे हो। <laughs> देखो एक बार मजाक कर रही हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिएगा, अकॉर्डिंग टू कोठारी कमीशन, यानी कोठारी आयोग के अनुसार 1964-66 में कोठारी आयोग आया, जिसमें थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला की भी बात हुई, ten plus two plus three का सिस्टम लाया गया कि दस साल की आपकी सेकेंडरी एजुकेशन, फिर सीनियर सेकेंडरी दो साल की और तीन साल की ग्रेजुएशन, जिसको रिप्लेस कर दिया गया इस बार एनईपी में उन्होंने five plus three plus three plus four से।
ठीक है जी, तो अगर हम बात करें तो इसमें क्या हुआ होगा ये सोचना है। Mathematics should be made a compulsory subject for the students of classes और grades 1 to 10 as a part of general education, यानी कक्षा 1 से कक्षा 10 तक के छात्रों के लिए गणित एक अनिवार्य विषय होना चाहिए जो कि सामान्य शिक्षा का हिस्सा हो। Maybe it is only an imagination that mental abilities, discipline, cultural, social and moral values are developed in students by mathematics. कह सकते हैं। Analytical reasoning, thinking, self confidence and emotions are developed in students by mathematics. सरकार जब बात इमोशंस की आए ना तो मैथमेटिक्स की वो वाला आंसर नहीं है जो आप ऐसे में लिख के आते थे कि 6 पेज भर दिए बस सब लिख दो जो भी पता है, है ना। इमोशंस का मैथमेटिक्स से ज्यादा संबंध तो नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा। लॉजिकल होंगे ऐसे लोग ज्यादातर, और इमोशंस भी डेवलप हो रहे हैं, कॉन्फिडेंस भी आ रहा है, सब कुछ मैथमेटिक्स से हो रहा है। क्या कहना चाहते हो, हैं? गणित छात्रों में विश्लेषणात्मक तर्क, चिंतन, आत्मविश्वास और मनोभावों को विकसित करता है। भैया मनोभावों के लिए जो लैंग्वेज जैसे सब्जेक्ट हैं वो ज्यादा बेहतर हैं, फिर भी चलो मान लेते हैं, लेकिन कोठारी आयोग ने अगर ये बात सही भी है तब भी कोठारी आयोग तो ये बात नहीं कहता है। डी ऑप्शन है every student can not comprehend the abstraction in mathematics so it should be an optional subject after class 8। कि हर बच्चा जो है वो नहीं कर पाएगा मैथ्स को, ये बात यहाँ गलत है। यहाँ पे एक ही उत्तर सही है, वो है ए ऑप्शन। अगर बाकी तीनों बातें अपने आप में सही हो तब भी वो कोठारी आयोग के बारे में सही नहीं है। तो एक ऑप्शन है ए ऑप्शन, कक्षा 1 से 10वीं तक के छात्रों के लिए, 10th तक 1 टू 10 के छात्रों के लिए गणित एक अनिवार्य विषय हो, कंपलसरी सब्जेक्ट हो for the students of grades 1 to 10 as a part of general education, यानी इतना गणित सबको आना चाहिए। अगर आप सीबीएसई बोर्ड से पढ़े हैं, आपने सीबीएसई बोर्ड में पढ़ाई की है, तो आप देखते हैं कि मैथमेटिक्स आपका 10th तक होता ही है। वहीं अगर यूपी में, अभी तो मुझे नहीं पता एग्जैक्टली क्या स्थिति है, बट जब मैं वहां थी तो वहां 9th से ही चीजें अलग हो जाती हैं, साइंस और कॉमर्स और आपकी ह्यूमैनिटीज जो है वो अलग हो जाती हैं। तो जनरली ये होता है कि फर्स्ट टू टेंथ तक आप मैथ्स पढ़ें, ये चीज कोठारी आयोग ने कही। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, उस समय हमने साइंस लिया था, फिर आंसू आए थे। देखो एक बार <clears throat> देखिएगा, जवाब दीजिएगा फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्म, लल्लन झा कह रहे हैं मैम मुझे सुष्मिता नाम की लड़की ने धोखा दिया है, प्लीज बोलो उसको ये वो, आई रियली लव हर, शायद आपके कहने से मान जाए। हाँ हाँ, सुष्मिता ने आपको मेरी वजह से तो धोखा दिया है, मेरे कहने से मान जाएगी। कैसी बातें करते हो यार, क्या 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 क्या, क्या खाते पीते हो हैं? <laughs> देखिएगा एक बार, अगर हम बात करें डी ऑप्शन की तो देखिएगा एक बार, which of the which one of the following is not related to the development of number sense, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा संख्या ज्ञान के विकास से संबंधित नहीं है, बताइएगा एक बार। हैं लल्लन भाई ऐसा कुछ नहीं करते, चुपचाप से अपनी पढ़ाई पे जीवन पे फोकस करो, कुछ नहीं रखा है इन बातों में।
आगे नहीं बोलूंगी। देखिएगा डी ऑप्शन, ये थोड़ा बहुत मजाक चलता रहना चाहिए, खतरनाक लोग हैं। अगर हम बात करें which of the, which one of the following is not related to the development of number sense, ये हर बार क्वेश्चन आता है। आप इसको जो भी कहना चाहें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख लीजिए, कुछ लोग स्टार बनाते हैं, मोस्ट फेवरेट लिख लीजिए मेरी भाषा में, तो ये बहुत पूछा जाता है। ऐसे कई क्वेश्चन आज रहे हैं, लगभग सारे ही क्वेश्चन ऐसे हैं। तो अगर हम बात करें कि संख्या ज्ञान के विषय में, नंबर सेंस की बात करें, तो कौन सी चीज इंक्लूड नहीं होती? तो पहले हमें याद रखना है कि सीरिएशन इसका पार्ट है। सीरिएशन क्या होता है? बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में आप चीजों को लगाना सीखते हैं, उससे आपका संख्या ज्ञान बढ़ता है। संख्या ज्ञान, चार चॉकलेट दी बच्चे को, दो ले ली, तो या फिर जो बड़ी चॉकलेट है उसको सीरीज में लगा पा रहे हैं, समथिंग समथिंग। हायरार्किकल इंक्लूजन हमने शुरुआत में ही बात की थी, हायरार्किकल इंक्लूजन भी नंबर सेंस का ही पार्ट है। उसका रीजन क्या है कि हायरार्किकल मतलब आपको कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से चीजें समझती, समझ में आने लगती हैं। जैसे पांच है तो पांच का मतलब है कि हायरार्की में ऊपर है तो चार इसके अंदर अपने आप समाहित होगा, चार में तीन अपने आप समाहित होगा, पांच में तीन भी होगा, चार भी होगा, दो भी होगा, जब मिलके पांच बना होगा। तो यानी हायरार्की है बढ़ते हुए क्रम में, पदानुक्रम में। क्लासिफिकेशन होता है कि आप चीजों को बांट के देख पाए कैटेगरीज में कि भैया ये वाली शेप एक, एक कैटेगरी में आएगी, ये वाली शेप एक कैटेगरी में आएगी। ये क्या है? क्लासिफिकेशन है, वर्गीकरण है। ये भी नंबर सेंस आपका डेवलप कराता है। ईगोसेंट्रिज्म जो है इसका बिल्कुल कतई भी पार्ट नहीं है। आत्मकेंद्रित होना ये वो प्याजे वाला ईगोसेंट्रिज्म है। ईगोसेंट्रिज्म का मतलब है कि बच्चा दूसरे के पर्सपेक्टिव को नहीं समझ पाता, वो सोचता है जैसा मैं फील करता हूं वैसा सब फील करते हैं। इसका नंबर कॉन्सेप्ट से कोई भी लेना देना यहाँ नहीं है। कोई कह रहा है I come to live class for this fun, the king Arceus. आपका एग्जाम नहीं है ना, यहाँ पूछो लोगों के आंसू निकले हुए हैं, तो आप तो आएंगे ही फन के लिए। डी ऑप्शन, फिर कई बार तो होता भी नहीं है, फिर क्या करते हो? क्वेश्चन नंबर 23 देखिएगा। अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 23, the knowledge of mathematical language helps, यानी गणितीय भाषा सहायक होती है। बताइएगा एक बार, मैथमेटिकल जो लैंग्वेज है, नॉलेज ऑफ मैथमेटिकल लैंग्वेज का मतलब क्या है कि मैथमेटिक्स की अपनी भाषा है, एक टर्मिनोलॉजी है, हर सब्जेक्ट की अपनी भाषा होती है बट मैथ्स की स्पेशली है। तो उस केस में अगर हम बात करें तो कौन सी एक बात मैथमेटिक्स की लैंग्वेज के बारे में या टर्मिनोलॉजी के बारे में सही है, बताइएगा एक बार। राजा कुमार कह रहे हैं मैं डेली क्लास लाइक शेयर करता हूँ, great fan of your style, धन्यवाद जी। बिल्कुल टीचिंग का मतलब मैं ये नहीं मानती हूँ कि आप एक मुंह बना के आए, पढ़ाएं और चले जाएं चुपचाप से। बच्चे रोबोट्स नहीं होते, जीते जागते लोग होते हैं, उनके साथ कनेक्शन बिल्ड करना बहुत जरूरी चीज है। देखिएगा, गणितीय भाषा सहायक होती है किस चीज में? In the development of problem solving skills. बिल्कुल आपको जब आप एक नंबर, वो जो एक वर्ड प्रॉब्लम होती है कि दो आलू थे, दो टिंडे थे, उन दोनों को जोड़ दिया तो आलू टिंडे चार हो गए, है ना, ये क्या वर्ड प्रॉब्लम, वर्ड प्रॉब्लम तो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आपकी मैथमेटिकल लैंग्वेज से डेवलप होती है। बिल्कुल पॉइंट है कि आप वो समझ के पता कर पाते हैं कि अच्छा कुल लिखा है तो टोटल जोड़ने की बात हो रही होगी, ये अपने आप में मैथमेटिक्स की लैंग्वेज है। फिर ऑप्शन है B, in the development of communicative and speaking skills, यानी संप्रेषण और वाचन कौशल को बेहतर करता है। तो भाई फिर लैंग्वेज किसके लिए पढ़ा रहे हैं, लड्डू के लिए नहीं।
In the development of reasoning skills, ये बात फिर भी हमें लॉजिकल लग रही है। और तीन ऑप्शन चूज करने का यहाँ ऑप्शन भी नहीं है, अगर आप इसको साथ में ले भी लेते तो वो ऑप्शन है ही नहीं, ठीक है जी। तो अगर हम बात करें तो संप्रेषण और वाचन कौशल के लिए तो भाई इतनी लैंग्वेजेस किस लिए पढ़ाई जा रही हैं, इसीलिए पढ़ाई जा रही हैं। ये गणित का काम थोड़ी है यहाँ पे, या मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स की लैंग्वेज का काम नहीं है वो। जनरली तो आप नॉर्मल भाषा में यूज भी नहीं करते कई बार। तो ए और सी तो यहाँ सही है, बाकी जो बी है वो सही नहीं माना जाएगा, है ना। तो D option is the right answer. यार इतना चक्कर क्या है कि जब मुश्किल क्लास होती है मैं कोशिश करती हूँ थोड़ा सा फनी वे में उसको हम समझ सकें ताकि स्ट्रेस ना आए बहुत ज्यादा। और जैसे जैसे क्वेश्चंस बढ़ते जा रहे हैं, थोड़े लेंदी भी हैं आज के क्वेश्चंस, तो माहौल ठीक बना रहे। अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 24 के, मुझे हंसी आती नहीं है, ये नशा दिला देती है यहाँ पे बैठ के। देखिएगा एक बार, फटाफट से जवाब दीजिएगा। नितेश कह रहे हैं जब पढ़ाती हैं तो लगता है, आप पढ़ाती हैं तो लगता है सब कुछ आता है, लेकिन जब एग्जाम में जाता हूँ तो सब भूल जाता हूँ। पिंक हैंड वेविंग। नितेश, इसका रीजन ये है कि आप इनफ प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, है ना। क्लास को सिर्फ एंटरटेनमेंट का साधन नहीं बनाना है कि समझ में आ रहा है तो उसको प्रैक्टिस ना करें। एटलीस्ट जो पीडीएफ मिलती है उसको ही बार बार पढ़ लिया करो ताकि दिमाग में चीजें सेट हो जाएं। खुद से भी तो क्वेश्चन सॉल्व करके देखो, करियर पे चले जाओ, फ्री मॉक टेस्ट लगा लो, कुछ तो करो। बिल्कुल मस्ती क्लास में होनी चाहिए नवनीत, बिल्कुल सही बात है। चलिए आगे बढ़े, अब बस चार छह सवाल बचे हैं। शिफा क्या कह रहे हो भाई, समझ नहीं पा रही हूँ आपकी बात, कमेंट में बता देना बाद में क्लास के। देखिएगा शिफा बहुत पुरानी लर्नर है। When asked Shifa bin Hussain, when asked to solve 56 plus 42, a class 2 child solve it in the following way. एक कक्षा दो का बच्चा है, उसने जब उसको कहा गया छप्पन और बयालीस को जोड़ दो, तो उसने क्या किया, 56 प्लस 42 इसको इस तरह से दर्शाया कि 50 प्लस यानी ये 50 यहाँ से उठाया और 40 यहाँ से उठाया और 6 और 2 को अलग कर दिया। फिर इसको कैसे करके दिखाया, ये 50 और 40 90 हो गए और 6 और 2 8 हो गए, यानी उसने क्रिएटिविटी दिखा दी है पूरी अपनी, तो 98 ही होगा, सॉल्व तो सही किया है। As a mathematics teacher what will be your reaction toward the student, आपका क्या रिएक्शन होगा एक गणितीय, एक गणित के अध्यापक के रूप में या अध्यापिका के रूप में। ए ऑप्शन है डिस्करेज करेंगे स्टूडेंट को कि अपनी स्ट्रेटेजी ना बनाए, ज्यादा हीरो ना बने, नहीं भाई अगर वो गलती भी कर रहा होगा तो पहले तो उसको मौका तो देंगे डाइवर्जेंट थिंकिंग का, है कि नहीं। फिर आता है B option, scold the scold the student since the process done was not helping to learn the column method of addition, के छात्र को डांटेंगे क्योंकि यह प्रक्रिया स्तंभ विधि से योग को सीखने में सहायता नहीं कर सकती। पहले तो आपको डांटना है ही नहीं, यही अपने आप में नेगेटिव है, है ना। ये अगर बात भी सही होती ना तब भी ये स्कोल्डिंग कभी भी सही उत्तर नहीं होगा। फटकारना, रेप्रीमेंड करना, ये नेगेटिव वर्ड्स हैं। Direct the student to see how other students have solve the problem and seek their help to solve it in the correct way, यानी छात्र को निर्देश देंगे कि दूसरों ने कैसे सॉल्व किया उसको देखो और सही वे में सॉल्व करो, तो गलत तो उसने सॉल्व नहीं किया है।
Appreciate the student for solving the problem using an alternative strategy since it will enhance creativity and critical thinking. बिल्कुल सही बात है, वैकल्पिक रणनीति का मौका देंगे कि वैकल्पिक अवधारणा नहीं है, तरीका है। तो हम तो वैकल्पिक अवधारणाएं जो गलत भी होती है कई बार उनका भी मौका देते हैं बच्चों को, ठीक है। तो यहाँ पे तो अच्छी बात है, उसको अप्रिशिएट करेंगे इस चीज के लिए कि वो डिफरेंट वे में सोच पाया है या सोच पाई है। क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा, फटाफट से जवाब दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 25 क्या कहेगा? कहता है which among the following will promote collaborative and active learning, यानी निम्न में से कौन सा सहयोगिक और सक्रिय अधिगम को प्रोत्साहित करता है? कोलैबोरेटिव और एक्टिव लर्निंग, यानी बच्चे एक दूसरे की सहायता करें, कोलैब करें, एक दूसरे के साथ ग्रुप में सीखें। एक्टिव लर्निंग यानी एक्टिव रहें, दौड़ते भागते रहें, इसका मतलब ये नहीं है, मतलब सक्रिय रहें, चाहे वो फिजिकली हो मेंटली हो, इंटरेस्ट बना रहे उनका। ठीक है जी, आपके नोट्स बहुत सही लग रहे हैं पढ़ने में ma'am, thank you so much, thank you Kanchan. <laughs> देखिए हंसने की जरूरत नहीं है, ठीक है, इतनी दूर बैठे हो आप लोग तो लगना तो चाहिए आपको कि ठीक है यार इतने भी दूर नहीं है हम। देखिएगा ये जितने भी लोग हैं, लक्ष्मी नारायण कह रहे हैं कि सीजी टेट की क्लास कराई है, सबकी क्लास एक साथ कराना पॉसिबल नहीं, बट जो कॉमन सब्जेक्ट्स होते हैं वो आपके लिए सबके लिए कॉमन होते हैं, है ना, तो उनको अपने सिलेबस के हिसाब से देख लिया करो, ये मत सोचा करो। लोग देख के अलग अलग एग्जाम भी क्लियर कर लेते हैं, आपको पता भी नहीं लगता। ठंड बढ़ रही है, देर रात तक जागा नहीं जाता, सुबह में सीबीएसई वालों ने मिड दिसंबर एंड जनवरी ही क्यों चूज किया एग्जाम के लिए? वो कह रहे हैं ठंड में अच्छी पढ़ाई होती है, रजाई ओढ़ के बैठो और पढ़ाई करो। पुराना स्टूडेंट हूँ मैं बहुत, रणधीर कितना 500 साल। <laughs> देखिएगा एक बार जवाब दीजिए फटाफट से। 56% लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं, समझते हैं क्या कहानी है। ये देखते हैं कोलैबोरेटिव और एक्टिव लर्निंग कहाँ प्रमोट हो रही है। Students classifying shapes based on criteria evolved by them through their classroom discussion. चलो ठीक है, बच्चा एक्टिव है। टीचर शेयरिंग द प्रोसेस, ना ना ना, टीचर सेंटर्ड हो गया। Instruct the students to solve questions, फिर से आप इंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, सबमिट कर दो बस टीचर को, बोरिंग है। Provide mathematical games and riddles to each of the student and ask them to share their answers. बताइए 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 क्या सही लग रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा सहयोगिक और सक्रिय अधिगम को प्रोत्साहित करता है? बच्चा सबसे ज्यादा एक्टिव कहाँ है देखते हैं। Students classifying shapes based on a criteria evolved by them through their classroom discussions, यानी छात्र कक्षा में हुए विचार विमर्श द्वारा विकसित मापदंडों के आधार पर आकृतियों का वर्गीकृत करते हैं। बच्चा यहाँ भी एक्टिव है और डी में भी एक्टिव ही लग रहा है, देखते हैं। प्रत्येक छात्र को गणितीय खेल और पहेलियां उपलब्ध कराना और उन्हें उनके उत्तरों को साझा करने के लिए कहना। उपलब्ध कराने से ज्यादा बच्चा यहाँ अपनी चर्चा में ज्यादा एक्टिव नहीं लग रहा आपको। कोलैबोरेटिव और एक्टिव जो मानदंड है यहाँ पे ऐसा लग रहा है उसको परोस दी जा रही हैं चीजें, तो डी से बेटर ए है, अदरवाइज डी उतना नेगेटिव नहीं था, बट ज्यादा एक्टिव नहीं है ए से। क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा, चार सवाल और हैं आपके। अगर हम बात करते हैं, सो जाया करो तुम, पोल अगले दिन दे दिया करो, कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है? Our teacher gives the following problem in her class, encircle the greater number in the given pairs, यानी निम्न संख्याओं के युग्मों में बड़ी संख्या पर घेरा लगाइए। यानी आपको ये देखना है कि कौन सी संख्या बड़ी है, बच्चों को पता करना है ताकि वो ऐसे सर्कल कर सके कि भाई ये बड़ी है या ये बड़ी है अपने हिसाब से। ठीक, आपने ये एक्टिविटी दी है बच्चों को, बताइएगा फटाफट से बताइएगा। कोई कह रहा है मेरे सारे आंसर अलग हैं, यही तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं, यही करना है बस आपको पेपर में, है? वो जो <laughs> छोड़ो यार, मैं आपको डिमोटिवेट तो बिल्कुल नहीं कर सकती, है ना, ना हो सकते हैं कई लोग, मैं मजाक में बोलूंगी फिर भी हो सकता है दिल पे ले जाएं आप लोग, है ना। रिजल्ट तो पता ही है ना, <laughs> तो सबका पास होना तो संभव होता नहीं है, वो यही वाली हरकतों से होती हैं चीजें फिर, है ना। तो थोड़ा सा यार ध्यान से कर लो, कोई बात नहीं। आज पहले दिन अगर अलग भी आ रहे हैं ना आंसर, तो कोशिश करो कि उसको बैठ करके आप एनालाइज करो, देखो गड़बड़ है कहाँ। ऐसा हो सकता है कि अगर आप फर्स्ट टाइम ही maths pedagogy कर रहे हो तो आंसर आपके अलग ही आए, ये वो भी हो सकता है कि चार ऑप्शन है, आप पांचवा भी लिख दें अपनी मर्जी से वहां। ओके, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से ग्रेजुएशन हूँ, अभी बीएड सेकेंड ईयर में हूँ, मुझे CTET का बेनिफिट मिलेगा क्या? हाँ मिल जाएगा। शाह, जो भी नाम है आपका, शाह हुजाइफा, क्योंकि अगर पीआरटी में अलाउ कर देते हैं आपको, और कर ही देंगे जहां तक है, डी प्लस भी हो चाहे केवीएस हो, तो उस केस में आपको पेपर वन आपका CTET क्लियर होना चाहिए, है ना। और पेपर टू भी आप दे दीजिए, बट आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन I think बनेगा मुश्किल ही। देखिएगा, अगर हम बात करते हैं बी ऑप्शन कह रहे हैं 72%, देखते हैं। This type of problem can be used by a teacher for assessing multiplication and division of whole numbers. सिर्फ होल नंबर की बात हुई है क्या यहाँ? As a diagnostic test to address misconceptions in multiplication and division of decimal numbers, to assess whether students can recall, recall को भेज दो, for comparison. Whole number के बारे में बात नहीं हुई, यहाँ पे बात हुई है ग्रेटर नंबर। अब ये होल हो सकता है, ये डेसिमल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो इसको तो हटा ही देंगे जहाँ पे भी होल का ऑप्शन है। एज अ डायग्नोस्टिक टेस्ट जहाँ पे आप मिसकॉन्सेप्शन एड्रेस कर सके मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, जब डेसिमल नंबर्स में कंफ्यूजन होती है ज्यादातर बच्चों को, लोगों को आज भी होती है, तो नैदानिक परीक्षण के रूप में ये डायग्नोज करेंगे आपके बच्चों को प्रॉब्लम आखिर होती कहाँ है, उनको क्या लगता है कि 0.9 बड़ा है कि 9 बड़ा है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, तो आसान है, फटाफट से समझेंगे, जवाब देंगे। देखिएगा जल्दी से जवाब देंगे, तीन सवाल और हैं, फिर आप अपने घर जाइएगा और मैं अपने, मतलब आप तो अपने ही घर हैं, मैं भी घर ही हूँ कायदे से। शाह, हाँ बता दिया यार, आपका तो जवाब दे दिया मैंने। देखिएगा जवाब दीजिए, जवाब। Which among the following is not a mathematical process, यानी कौन सी एक गणितीय प्रक्रिया इन चार ऑप्शंस में से नहीं है, नहीं है, नहीं है। बताइएगा बताइएगा बताइएगा, फटाफट से बताइएगा। देखिएगा सी ऑप्शन कह रहे हैं कई लोग। अगर हम बात करें not a mathematical process. निम्नलिखित में से कौन सी गणितीय प्रक्रिया नहीं है? प्रॉब्लम सॉल्विंग बिल्कुल गणितीय प्रक्रिया है यार, प्रॉब्लम सॉल्विंग हुआ, लॉजिकल थिंकिंग हुआ, ये सब है। विजुअलाइजेशन अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, अच्छा विजुअलाइज करो, एक ट्रायंगल है उसके तीन एंगल हैं, ये है वो है, है ना, विजुअलाइज करते हैं आप गणित में, ठीक है, बिल्कुल करते हैं। रिप्रेजेंटेशन, आप चीजों को रिप्रेजेंट करते हैं या नहीं करते हैं? जैसे ये आपने दो संख्या को, दो नंबर को रिप्रेजेंट किया इससे कि मान लो कि ये एक है और ये एक है, मान लो, मान के लो ये तो है ही, ये दस दस बीस है, तो ये क्या हुआ, रिप्रेजेंटेशन है कि हम चीजों से रिप्रेजेंट करते हैं, कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट से भी और वैसे भी नंबर्स के थ्रू भी कॉन्सेप्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं गणित में। तो रिप्रेजेंटेशन भी क्या हुआ, पार्ट हुआ इसका। समझ पा रहे हो सरकार या नहीं, ये बता दीजिए बस, ठीक है बात। रिप्रेजेंटेशन भी है, लेकिन अडेप्टेशन तो एक प्रक्रिया है जो पियाजे भी बात कर रहे हैं, और एक ऐसी प्रक्रिया, अनुकूलन मतलब आप एडजस्ट कर पा रहे हैं लाइफ में सर्वाइव करने के लिए। अगर देखा जाए तो अडेप्टेशन क्या है, आप अडेप्ट कर पा रहे हैं सिचुएशंस के हिसाब से। भाई सर्दी बहुत ज्यादा हो गई, अडेप्ट कर लीजिए, नहीं तो जो अडेप्ट नहीं कर पाएगा वो निकल लेगा अपना, है ना। तो मनीषा जायसवाल क्या कह रही है, मैम ऑफलाइन क्लास की एग्जैक्ट डेट बता दीजिएगा ताकि मैं आ पाऊं। अभी बता रहे हैं मनीषा, एक मिनट रुको बस, अभी जादू मंत्र से बता देंगे। तो डी गलत था इसीलिए सही था। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, इसका जवाब दीजिए, इतना मैं मनीषा का जवाब देती हूँ। मैम ऑफलाइन क्लास बता देंगे ताकि मैं आ पाऊँ, थैंक यू, आपकी वजह से ही दिल्ली आने का चांस मिलेगा और इसी बहाने से। मनीषा क्यों यार मजे ले रहे हो मेरे, हैं ये क्लास क्या बना के रखा है, ठीक है, ये घर वाले नहीं पढ़ते क्या या कोई और नाम मुझसे रख रखा है, कहने इसी बहाने से बॉयफ्रेंड से मिलने का मौका मिल लूंगी, है ना। अगर पेपर क्लियर नहीं हुआ ना, फिर खुद को शक्ल दिखाना जाके, घर वालों को पता हो ना हो, खुद को दिखाना, ठीक है, कि अगर ये वाला एक हफ्ता ठीक से पढ़ लेती, अगर उद्देश्य सच में पढ़ने आना है तो आना है, दूसरा ऑप्शन सेकेंडरी होना चाहिए, वो प्राइमरी नहीं, ठीक है ना। दे, देखो एक बार आगे बढ़ते हैं, खतरनाक लोग हैं भाई, एक से एक खतरनाक। क्वेश्चन नंबर 28 देखिएगा, word problems in mathematics should be included at primary level because, यानी प्राथमिक स्तर पर शाब्दिक समस्याओं, इबारती सवालों को शामिल किया जाना चाहिए, क्योंकि वर्ड प्रॉब्लम्स की बात हो रही है प्राइमरी लेवल पे। वर्ड प्रॉब्लम समझ रहे हैं ना, वही दो आलू दो टिंडे दो टमा, दो टमाटर थे, दो दे दिए किसी को उधार, ये कर दिया वो कर दिया, ये वर्ड प्रॉब्लम्स होती हैं जो हम बचपन में देखते थे कि एक टोकरी में इतने सेब हैं, इतने निकाल लिए, ये कर दिया। तो ये वर्ड प्रॉब्लम्स है, इनका होना जरूरी है। इसका रीजन बताइए। पहला ऑप्शन है ability to understand, interpret and solve word problems effectively are important skills to be acquired by students. हाँ ठीक है। They are the only tool to teach language mathematics. Language of mathematics का कोई सेंस है इस बात की, और भी तरीके हैं। Frequent use of word problems make students efficient in English language. किसने कहा है कि सिर्फ इंग्लिश में ही होती है वर्ड प्रॉब्लम्स? जो हिंदी मीडियम के छात्र होते हैं वो हिंदी में पढ़ते हैं। They are easy to solve, hence help students to score better marks. Marks तो भैया उद्देश्य है ही नहीं पेडागॉजी में, वो अपने आप आएंगे। तो ability to understand, interpret and solve word problems effectively are important skills to be acquired by students, यानी छात्रों द्वारा शाब्दिक समस्याओं, इबारती सवालों को प्रभावी रूप से समझना, उसको प्रतिपादित कर पाना और इंटरप्रेट करेंगे वो बच्चे कि अच्छा कहा क्या जा रहा है, ठीक है। तो A option is the right answer, ताकि वो रियल लाइफ में भी मैथमेटिक्स को यूज कर पाएंगे एक दिन। क्वेश्चन नंबर 29 देखिएगा, और ये है आपका सेकंड लास्ट सवाल, देखिएगा, use of the game snakes and ladders. सबने खेला ये सांप सीढ़ी, है ना। सांप काट लेता है फिर से जीरो लेवल पे पहुंच जाते हैं। अभी अमानत आए थे, है ना, उनको धोखा वोखा मिल गया था हंड्रेड पे, उनको लग रहा था अब तो यहाँ है टॉप पे, सांप ने काटा जीरो पे पहुंच गए, है ना, या टेन पे पहुंच गए। तो तुम बहुत गर्दन हिला रहे हो, तुम्हें बड़ा पता है सांप कैसे काटता है, हैं? पढ़ लो चुपचाप। देखो एक बार अगर हम बात करें मैथमेटिक्स, पोल पे ध्यान लगा लो, देखिएगा, snakes and ladders in mathematics teaching is most appropriate for developing the concepts related with. बताइएगा कि जो सांप सीढ़ी का खेल है उसमें उपयोग अत्यधिक उपयुक्त होगा उन अवधारणाओं को विकसित करने के लिए जो संबंधित है। मतलब जो सांप सीढ़ी है उससे किस तरह के मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स डेवलप होते हैं बच्चे के अंदर, आप कैसे क्या पढ़ा सकते हैं बच्चे को। मेजरमेंट, अब मेजरमेंट वहां ये थोड़ी होता है सांप ने काटा, आप थे 99 पे और आप 10 पे आ गए इसकी पूंछ पे वापस, अच्छा तो ये कितने सेंटीमीटर हुआ, ये किया किसी ने? बच्चे भाग जाएंगे, खेलना बंद कर देंगे जिस दिन आपने ये कर दिया, ठीक। तो ये तो मेजरमेंट तो नहीं होता है। नंबर्स हाँ कह सकते हैं, शेप्स, शेप की भी सच कोई बात नहीं होती है, नंबर मेन चीज है। बॉक्सेस होते हैं ज्यादातर जगह पे, कोई और भी शेप दे सकते हो, उससे कोई फर्क तो पड़ नहीं रहा। ज्योमेट्री तो कतई नहीं, कोई यहाँ पे शेप और ट्रायंगल और ये सब थोड़ी होता है। मेन जो बात है जो बच्चे सीखेंगे वो होगी अप्रोप्रिएट, जो डेवलप होगी उनकी समझ वो नंबर्स की होगी, है ना। कि एक तो अगर छह आगे बढ़ना है, सात पीछे आना है, तो ये सब क्या है, नंबर की समझ उसकी डेवलप होगी। एडिशन भी हो सकता है उसमें, सब्ट्रैक्शन भी हो सकता है, कॉन्सेप्ट भी नंबर का वो समझेंगे। तो बी ऑप्शन आज के लिए आखिरी सवाल देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टीएथ। बढ़ेंगे आगे। संस्कृत की क्लास तो नहीं होगी, बैच में है आई थिंक वो, अगर आप बैच में हैं तो। यूपीटेट का बैच जब आएगा तो बता दिया जाएगा आपको करियर पे। हम्म, क्या कह रहे हैं आप, अबेकस का भी यूज करते हैं आ, उसमें डेसिमल में। पूजा शायद आप सही कह रहे हैं बिल्कुल, है ना। आ, मेरे दिमाग से शायद तो निकल गया होगा या फ्लो में बोल दिया होगा। अबेकस आई थिंक उसमें था नहीं ना ऑप्शन में, अगर होता तो शायद हम उसको ध्यान से पढ़ पाते। हाँ डेसिमल के लिए भी यूज कर ले प्लेस वैल्यू का, सही बोल रहे हो आप, बिल्कुल सही बोल रहे हो। रोशन साहू कह रहे हैं माँ सीता की जन्मभूमि सीतामढ़ी से नमन करता हूँ मैम, आपकी दुआ की जरूरत है। रोशन साहू बहुत ही बढ़िया, एक इतना धार्मिक कमेंट हमें मिला है आज के सेशन में, बस दिल खुश हो गया। हमें अब पता है कि यहाँ पे कितने अच्छे अच्छे लोग भी आ रहे हैं और सीतामढ़ी से बहुत सारे लोग हैं जिनको मैं जानती हूँ, आप लोग भी देखते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। मुझे बिहार आना है घूमने और बिहार के बारे में बहुत सारी चीज़ें मैंने सुनी हैं, आप लोग बहुत संख्या में वहाँ हैं ऐसा मुझे पता लगता है, तो जल्दी ही आऊँगी मैं जब भी मौका मिलेगा। तो डी ऑप्शन देखिएगा, which of the following steps demonstrates the highest level in conceptual development of patterns in children. बताइए, पैटर्न जो होते हैं उनकी अवधारणात्मक समझ का जो विकास है वो उच्चतम लेवल पे कैसे प्रदर्शित हो सकता है, बताइए। पैटर्न समझ रहे हैं ना, अभी बात करेंगे पैटर्न की। किसी की शर्ट पे पैटर्न होगा, आज तो मैंने ऐसे कपड़े नहीं पहने जिस पे पैटर्न हो, निशाने पहने, ये आएगी नहीं अभी, हाँ एग्जैक्टली सविता कह रहे हैं, नहीं तो सब लव के चक्कर में हैं और मुझे चक्कर आ जाते हैं पढ़ पढ़ के। कोई बात नहीं, हंसी मजाक की भी बातें और सीरियस भी हैं। देखिए तो आइडेंटिफिकेशन ऑफ पैटर्न्स यानी पैटर्न की पहचान करना, ये मैं नॉर्मलाइज कर रही हूँ कि हम हंसे ना। कल को आप स्कूल में पढ़ा रहे हो और बच्चा अपनी प्रॉब्लम डिस्कस करे अगर आपके साथ, अलग अलग तरह की कुछ भी समस्या हो सकती है, तो आप उसके ऊपर हंसना शुरू ना कर दें हा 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 करके, है ना। तो वो वाला काम नहीं करना है, क्योंकि कई बार तो ये चीजें मजाक की होती हैं, कई बार सीरियसनेस भी होती है इन बातों में, तो ये रियल प्रॉब्लम्स हैं। आप तो बड़े हैं तो मैं थोड़ा हंसी मजाक कर सकती हूँ। आइडेंटिफिकेशन ऑफ पैटर्न्स यानी पैटर्न की पहचान कर पाएगा बच्चा। एक्सटेंशन यानी उसको बढ़ा पाएगा। इमिटेटिंग अ पैटर्न, इमिटेट तो नहीं करेगा, क्रिएट भी कर सकता है, ये दोनों पॉजिटिव हैं। लेकिन बात यह है कि इन सबसे बेहतर है कि पहले तो वो आइडेंटिफाई ही कर पाए। प्राइमरी लेवल की बात हो रही है। Which of the following steps demonstrates the highest level in conceptual development of patterns in children, यानी आपको लग रहा है कि अवधारणात्मक समझ जो है बच्चे की वो हो गई है बेहतर। एक मिनट, हाईएस्ट लेवल भी कह रहा है वो साथ में, उच्चतम स्तर प्रदर्शित करता है। फिर से समझेंगे, डी ऑप्शन कह रहे हैं 63% लोग। चलिए देखो पैटर्न क्या होते हैं। पैटर्न है आपके, मान लीजिए ये ट्रायंगल है, फिर एक स्क्वायर है, फिर एक ट्रायंगल है, फिर एक स्क्वायर आ गया, फिर ट्रायंगल आ गया, ठीक है। ये क्या एक पैटर्न चल रहा है कि ऐसे आप मान लीजिए अगर मैं आपको यहाँ दिखा पाऊँ स्टूडियो में तो एकॉस्टिक फोमिंग भी लगी हुई है, लाओ दिखाओ। हाँ तो ये हम घर से तो लाए थे कि इस पर पूजा करेंगे बैठ के, हुई नहीं कभी। तो ये ये क्या है, इस पे पैटर्न है एक, है ना। ये आप देख रहे हैं जैसे ये ब्लैक वाला, ये ब्लैक वाला पार्ट, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे स्क्वायर शेप, फिर ब्लू व्हाइट और कोई कहेगा मुझे कलर ब्लाइंडनेस है, व्हाइट और ब्लैक है, है ना। तो ये व्हाइट और ब्लैक का पैटर्न बना हुआ है, स्क्वायर शेप बीच में बनी हुई है, पैटर्न है। अगर आप देख रहे हैं रिपीट हो रही है वो चीजें। तो पैटर्न का हाईएस्ट लेवल क्या होगा, मतलब which of the following steps demonstrates the highest level in conceptual development of patterns in children, यानी निम्नलिखित में से कौन सा चरण बच्चों में प्रतिमान यानी पैटर्न के अवधारणात्मक विकास का उच्चतम स्तर है। यानी अब आपके अंदर जो कॉन्सेप्चुअल समझ है, डेवलपमेंट है पैटर्न को लेकर, वो हाईएस्ट लेवल पे है। तो हाईएस्ट का मतलब तो फिर क्रिएट, क्रिएटिंग होगा। ब्लूम टेक्सोनॉमी पे चले जाइए। आइडेंटिफिकेशन तो आपका नॉलेज या एप्लीकेशन बेस्ड चीज हो जाएगी, कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड चीज हो जाएगी। इमिटेट करना तो अपने आप में कोई हाईएस्ट लेवल हो ही नहीं सकता। एक्सटेंशन भी अच्छी बात है कि आप उस पैटर्न जो चला आ रहा है इसका विस्तारण कर पाए, लेकिन इससे भी बेहतर बात है कि आप एक पैटर्न खुद क्रिएट कर पाए, अपना एक डिजाइन क्रिएट कर पाए। तो नए पैटर्न का सृजन करना क्या हो गया, ये हाईएस्ट लेवल हो गया, क्रिएटिंग सिंथेसिस जिसको हम कह रहे हैं, ठीक है। तो D option is the last answer over here, last question over here, और डी करेक्ट ऑप्शन है। लाइक शेयर सब्सक्राइब अगर आपने ना किया हो, भूल गए हो तो बता दीजिएगा, मतलब कर दीजिएगा, बता के क्या ही करोगे। और हिंदी Pedagogy, इंग्लिश Pedagogy और सीडीपी, इन तीन सब्जेक्ट के नोट शेयर कर दिए गए हैं। एक बार Telegram चैनल चेक कर लीजिए। ईवीएस के परसों तक हो जाएंगे। मैं रात को बैठ के आज प्रूफ रीड करूंगी, फिर सुबह बैठूंगी, टाइपिस्ट जी को बुलाऊंगी, फिर उनको भेजूंगी, फिर वो भेजेंगे मुझे, फिर मैं उसमें से कमियां निकालूंगी। तो ये सब होगा कि परसों तक आपको हिंदी मीडियम वाले ईवीएस के नोट्स और इंग्लिश के भी मिल जाएंगे, और इसी तरह से दो चार दिन में आपके मैथ्स के भी मिल जाएंगे। फिर हम मैराथन शुरू कर देंगे, ठीक है जी। सादर प्रणाम मैम, आज कृपया आप पोल वाली मैडम के दर्शन करा दीजिए, नम्र विनती है आपसे। रिजवाना कह रही हैं आ जाइए। <laughs> पोल वाली पोल वाली मैडम आज मेकअप करके नहीं आई हैं तो आप पहचान पहचान नहीं पाएंगे इनको। चलिए खैर ये सब चलता रहेगा, एक मिनट रुको। और आउट ऑफ थर्टी कितने ठीक हुए वो बता दीजिए। हंसी मजाक से हटके जो कॉन्सेप्ट्स हैं, ये जो ये मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगी आपके आंसर्स के साथ, तो इनको समझिएगा चीज़ों को। थोड़ा दस मिनट एक्स्ट्रा लग जाए जब क्लास मुश्किल मुश्किल होती है, मुझे लगता है टॉपिक मुश्किल है, तो थोड़ा हंसी मजाक हम बढ़ा देते हैं ताकि साथ साथ चीज़ें समझ में आ जाए। क्या दिखा रही हो आज का question? Problem solving abilities can be facilitated by in encouraging use of analogies, generating fear among, focusing a drill, encouraged fixed process of solving. ये ऑप्शन है, सिंपल आंसर है अन्य इसमें कि प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज को आप फैसिलिटेट कर सकते हो एनकरेज करके एनालॉजीज। एनालॉजीज होती हैं समान चीजें जो हैं उस तरह के उदाहरण देना ताकि आपको समझ में आ जाए कि समस्या को कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि आप इस तरह की और चीजें भी देख चुके हो पास्ट में, या एग्जाम्पल्स आपको इस तरह के और भी दिए गए हैं, समान जिसको कहते हैं। एनालॉजी का मतलब ये होता है, अगेन मैं बार बार सेम एग्जाम्पल लेती हूँ, हमारी आंखें कैसे हैं, कैमरा की तरह है, तो ये एनालॉजी दी है मैंने आपको, ठीक है जी। चलिए आज के लिए इतना ही रखेंगे, थैंक यू सो मच. अंशुल कह रहे हैं कि पोल वाली दीदी जिंदा हो आप, पोल वाली दीदी तो जगत दीदी हो गई हैं। <laughs> चलिए ठीक है, बहुत ही खुशी की बात है, बहुत ही अच्छा लगता है आप इतना प्यार देते हैं, चाहे शौर्य हो निशा हो, रिस्पेक्ट देते हैं। और हमारे तो क्या है, हम लोग तो खुश हैं ही, है ना, आपके तो प्यार में, हमारे तो मजाक में भी रिस्पेक्ट ही है। चलिए टेक केयर, बाय बाय, कल मिलेंगे। और कल कौन सा सब्जेक्ट करेंगे बताओ? ईवीएस करेंगे कल, ठीक है, चलो बाय।